एक शिनोबी क्लैन का हेड यासुके, जिसकी वाइफ प्रेग्नेंट होती है और वो अपने बच्चे को जन्म देने वाली होती है, लेकिन तभी अचानक उनके ऊपर एक अटैक हो जाता है और इसकी खबर देने के लिए उनका ही साथी मुगो वहाँ पे अंदर आता है, लेकिन तभी अचानक से उसके मुंह के अंदर से एक हाथ बाहर निकलता है। ये देखते हुए यासुके काफी ज्यादा हैरान होता है। तभी अचानक उस आदमी के मुंह से एक डीमन बाहर निकलता है जो कि जोरों से हंस रहा होता है और कहता है, मैं बिल्कुल ठीक टाइम पे आया हूँ। इसी के साथ वो उन पर अटैक कर देता है। इस स्टोरी की शुरुआत में हमें बताया जाता है सदियों के लिए स्ट्रॉन्गेस्ट शिनोबी क्लैंस ने जापान पर कंप्लीट डोमिनेंस के लिए एक दूसरे पे वार छेड़ दिया, जहां वायलेंस और ब्लडशेड ने एक नेगेटिव एनर्जी को जन्म दे दिया, जहां कंट्री पर इन्वेड करने और इसके निवासियों पर कब्जा करने के लिए हेल के हर एक रियल में से डीमंस को अट्रैक्ट किया गया। इसीलिए शिनोबीज ने अपने डिफरेंस को दूर करने के लिए और ह्यूमैनिटी के लिए लड़ने का फैसला किया। ऐसा कहा जाता है कि शिनोबी से पहले हेवनली रियल पर एक डिएटी अपीयर हुई थी और उन्होंने उन्हें एक एंशिएंट ट्रायल के बारे में बताया कि अगर ये पूरा हो गया तो शिनोबिस को इनक्रेडिबल पावर्स मिल जाएगी और वो पावर इतनी पावरफुल थी कि वो डीमंस को हेल में भेज देती है, जहां जिंदा बचे हुए शिनोबी को पता था कि ये सिर्फ शुरुआत थी, डीमंस फिर से वापस आएंगे। तो इसीलिए उन्होंने क्रिम्सन स्टार सेक्ट बनाने का डिसीजन लिया, जिसे क्रिम्सन कैट के जरिए लीड किया जाता है। तब उस डिएटी ने सेक्ट को टाइम से अलग कर दिया और उन्हें फर्स्ट फ्लेम को प्रोटेक्ट करने का काम सौंपा। ये एक ऐसी गॉडली एनर्जी जो कि सील को नष्ट करने में कामयाब थी, जो डीमन गॉड को कैद करती थी, जिसे द फॉलन के रूप में भी जाना जाता था। और कुछ लोग ये कहते हैं कि आज भी दो ऑपोजिंग फोर्स शैडो के बीच फाइट करती है। इसी के साथ हमें प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे हम एक आदमी को देखते हैं जो कि एक शिनोबी होता है और उसके पास एक सामान होता है जो कि वो घसीटते घसीटते ले जा रहा होता है, जहाँ पे अपने लॉर्ड के सामने झुकते हुए कहता है, मेरे लॉर्ड ये पूरा हो चुका है। जहाँ पे उसके लॉर्ड कह रहे होते हैं, अच्छा तो बताओ आखिर उसकी बॉडी कहाँ पे है। ये सुनते हुए वो कह रहा होता है, वो भाग गया लॉर्ड क्रिम्सन, हालांकि मैंने उसके हाथ काट दिए, लेकिन उसके चोट काफी ज्यादा जख्मी थे, वो अभी तक जिंदा नहीं होगा या फिर वो जल्द ही मर जाएगा। तो वो क्रिम्सन लॉर्ड कह रहे होते हैं, ठीक है मैं उसके सेल से उसे फाइंड करूंगा और उसे खत्म कर दूंगा। ये सुनते हुए वो शिनोबी कह रहा होता है कि क्या सेल? तो वो क्रिम्सन हेड कह रहा होता है, हाँ ये बेहद सीक्रेट मिशन है जिसके बारे में कोई भी नहीं जान सकता, यहाँ तक कि क्लैन के हेड भी नहीं, और ये क्रिम्सन एम्पायर के लिए शर्म की बात होगी। ये सुनते हुए वो शिनोबी जिसका नेम यासुके है, वो कह रहा होता है, लॉर्ड क्रिम्सन क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? तो वो क्रिम्सन लॉर्ड कह रहे होते हैं, बताओ क्या हुआ? तो यासुके उससे कह रहा होता है, आपने मुझे अपने से ताकतवर इंसान से फाइट करने के लिए एक सीक्रेट मिशन में भेजा, उसने मुझे ट्रेन किया, तो आपको कैसे पता कि मैं उसे हरा सकता हूँ? तो लॉर्ड क्रिम्सन कह रहे होते हैं, उसने पावर के लिए अपनी फैमिली को भी छोड़ दिया, क्लैन के हेड बनने की उसकी ऐसी भूख की वजह से उसने जो भी रक्षा करने की कसम खाई थी उसने वो सब त्याग दिया, यानी कि उसे छोड़ दिया। जबकि तुम यासुके सिर्फ अपने से कमजोर लोगों की रक्षा करना चाहा, जो कि तुम एक यंग लड़के हो और मैंने देखा कि तुम सभी तरह के दिक्कतों को संभाल लेते हो जिनसे कई लोग कतराते हैं। नाइट हैंड का मानना था कि वह अपने ब्लेड में और भी ज्यादा डिमोनिक स्पिरिट्स को निगलकर मजबूत हो सकता है, लेकिन एक स्ट्रॉन्ग विल के बिना इकट्ठा किए गए सारे के सारे नेगेटिव एनर्जी आखिर में एक वाइल्ड एनिमल को खत्म कर देती है और उसकी स्पिरिट को डिस्ट्रॉय कर देती है। इन सब के बावजूद तुम अभी भी उसको हराने में कामयाब थे। यही वजह है कि तुम कल से इस क्लैन के हेड हो गए, यानी कि तुम्हें कल इस क्लैन के टू की टाइटल मिलेगी। ये सुनते हुए यासुके काफी ज्यादा हैरान होता है। तभी वो लॉर्ड उससे कह रहा होता है, अब जाओ, मुझे लगता है कि तुम्हारी वाइफ तुम्हारा वेट कर रही होगी और मुझे इसके सेल्स को हमेशा के लिए खत्म करना होगा, तो तुम जाओ और मैं सब कुछ संभाल लूंगा। तो ये सुनते हुए यासुके काफी तेजी से अपने घर की ओर चले जाता है, जहाँ पर उसे देखते हुए वहाँ के गार्ड्स कह रहे होते हैं हेड आखिरकार आ चुका है। वहाँ पे गार्ड कह रहा होता है सर वो अंदर है। ये सुनते हुए यासुके अंदर जाता है, जहाँ पे वो देखता है कि उसकी वाइफ की हालत काफी ज्यादा खराब होती है, जहाँ पे वो प्रेग्नेंट होती है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है एनी को अब तुम्हारी हालत कैसी है। तभी एनी को उसकी चोट को देखती है और उससे कहती है यासुके तुम्हें ये चोट, आखिर ये चोट कहाँ से लगी? तुम्हारे ऊपर देखो इतना सारा खून, ये कहाँ से आया? तो यासुके कह रहा होता है चिंता मत करो, ये खून मेरा नहीं है और सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम बस चिंता मत करो। तभी एनिको को बहुत ही जोर से दर्द होने लगता है। ये देखते हुए वहाँ पे जो प्रीस्ट होता है वो अपने जुत्सु का यूज करता है, जहाँ पे वो सीलिंग रिचुअल को स्टार्ट करता है। इसी के साथ ये रिचुअल यहाँ पे स्टार्ट हो ही रहा होता है कि तभी बाहर से कुछ आवाज आती है, जहाँ पे सभी लोग कह रहे होते हैं मुगो आखिर तुम क्या कर रहे हो, ये सब क्या हो रहा है। ये सुनते हुए यासुके काफी ज्यादा हैरान हो जाता है और वो कहता है कि क्या आखिर ये सब क्या हो रहा है, क्या कुछ गलत है। तभी एक आदमी वहाँ पे आते हुए कह रहा होता है सर वो मंदिर वो तोड़ दिया गया है। तो यासुके कह रहा होता है मुगो ये सब क्या है। तो वो मुगो कहता है क्या ये रिचुअल शुरू हो गया है। इसी के साथ वो आगे बढ़ रहा होता है। यासुके कहता है मुगो मुझे आंसर दो, जल्दी बताओ क्या हो रहा है। ये देखते हुए मुगो के अंदर से एक आवाज आती है एक्सीलेंट, मैं तो उसी टाइम पे पहुंचा हूँ, ये काफी ज्यादा बढ़िया है। ये देखते हुए यासुके कहता है ये तो हम में से नहीं है, जल्दी से इस रिचुअल को खत्म करो। तभी हम देखते हैं कि वो जो बंदा होता है उसके अंदर से एक हाथ बाहर निकलता है। ये देखते हुए यासुके कहता है ये ये इम्पॉसिबल है, ऐसा कैसे हो सकता है। तभी मुगो के अंदर से एक डीमन बाहर निकलता है और कहता है ये रास्ता ढूंढना काफी ज्यादा मुश्किल था, क्योंकि इस जगह को काफी अच्छी तरीके से तैयार किया गया था और इसकी रक्षा की गई थी, लेकिन अगर मैं किसी मीट सूट की सवारी कर सकता हूँ तो दरवाजे की जरूरत किसे है, मैंने इस बॉडी को अपना बना लिया। ये सुनते हुए यासुके कहता है सभी शिनोबी प्रोफेशंस का सामना कर सकते हैं, आखिर तुम कौन हो, क्या तुम कोई डीमन हो? तो ये सुनते हुए वो डीमन जोरों से हंसने लगता है और कहता है चुप हो जाओ शिनोबी, मुझे उन लोअर हेल डीमंस के साथ कंपेयर मत करो जिन्हें तुम डिवोरर्स ने सील कर दिया था, मैं सिक्स्थ हेल से हूँ। तभी उसे देखते हुए वो प्रीस्ट कह रहा होता है देख, देखो उसके सिर पे एक निशान है, ऐसा लगता है कि वो ब्लैक हेलो डीमन है, जल्दी से एक बैरियर क्रिएट करो और मदर के चारों ओर एक बैरियर बना दो। तो ये सुनते हुए सभी लोग बैरियर क्रिएट करने लगते हैं। तभी अचानक वो डीमन हंस रहा होता है और कहता है तुम पागल कहीं के, तुम मेरे आगे कुछ नहीं कर सकते। इसी के साथ वो उनमें से एक प्रीस्ट के पीछे से एक पोर्टल ओपन करता है, जिससे कि वो एक हाथ बाहर निकालते हुए उस प्रीस्ट की मुंडी को मोड़ देता है। ये देखते हुए बाकी सभी काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं, जो कि देखते हुए यासुके कह रहा होता है आखिर ये सब क्या है। तभी वो डीमन कह रहा होता है मुझे कोई डीमन मत बुलाओ, ये बहुत ही ज्यादा बेकार नाम है। दूसरी तरफ ये देखते हुए वो प्रीस्ट कहता है हमें यहाँ से जाना होगा, मैं उसके बिना रिचुअल परफॉर्म नहीं कर सकता। तो ये सुनते हुए यासुके एनिको से कह रहा होता है, एनिको मेरी बात सुनो, मैं उसे डिस्ट्रैक्ट करने के लिए जा रहा हूँ और जब ऐसा होगा तो इस मौके का यूज करना। तो ये सुनते हुए एनिको कह रही होती है कि क्या तुम ऐसा करने जा रहे हो, तो प्लीज सावधान रहना, अगर हमने सिक्स्थ हेल के डीमन के बारे में जो भी सुना है अगर वो सच है तो ये रुकने का मौका नहीं है। यासुके कहते हैं हाँ मुझे पता है, इसलिए मैं उसे संभालने के लिए जा रहा हूँ। इसी के साथ वो आगे बढ़ते हुए उसी डीमन के सामने आ जाता है, जो कि देखते हुए वो डीमन काफी तेजी से उस पर अटैक करता है और वो उसे छुए बिना ही काफी ज्यादा दूर फेंक देता है। वो कह रहा होता है ये सब छोटी मोटी चालें बेकार है। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए यासुके कह रहा होता है कि क्या आखिर ये सब क्या है। इसी के साथ वो काफी ज्यादा दूर जाके गिरता है। ये देखते हुए वो डीमन कह रहा होता है मैं यहाँ पे तुम्हारे लिए नहीं आया हूँ इंसान। तभी वो देखता है कि एनिको वहाँ से गायब होती है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है कि क्या क्या वो जा चुके हैं, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और इसी के साथ वो अपने बॉडी के कुछ हिस्सों को बाहर निकालता है और कहता है मैं तुम्हें आज नहीं तो कल वापस लेके ही आऊंगा। इसी के साथ उसके जो हिस्से होते हैं वो आगे जाते हुए मरे हुए लाशों पर कब्जा कर लेते हैं और उनकी बॉडी को अपना बना लेते हैं, जिसे कंट्रोल करते हुए वो डीमन कहता है जाओ और उस लेडी को मेरे पास लेके आओ और हाँ उसके पेट को चीर डालो, इसी के साथ उसके सिर को मेरे लिए अलग से लेके आना। तभी अचानक वो देखता है कि यासुके बाहर आता है, जहाँ पे उसकी पावर थोड़ी सी बढ़ जाती है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है तो क्या ये क्रिम्सन शिनोबी की पावर है। ये सुनते हुए यासुके कहता है मैं तुम्हें हेल में वापस भेजने वाला हूँ। तो उसकी बातें सुनते हुए वो डीमन जोरों से हंसने लगता है और कहता है तो क्या ये क्रिम्सन की पावर है, मैं इससे इतना ज्यादा एक्साइटेड नहीं हूँ, ये सदियों से बहुत ही ज्यादा कमजोर है। ये सुनते हुए यासुके उससे कहता है अगर मैं झूठ बोलता तो मैं कहता कि एक ब्लैक हेलो के जरिए किया जाने वाला अटैक और फिर भी मैं खड़ा नहीं हो पा रहा हूँ, लेकिन ये बस एक मिथ है, मैं तुम्हें हरा दूंगा। तो डीमन कह रहा होता है शिनोबी तुम्हारी बीवी शायद भाग गई है, हालांकि वो आज रात मरने वाली है, बताओ ये कितनी अच्छी खुशखबरी है, है ना। तो यासुके कह रहा होता है भले ही मेरी वाइफ बच्चे को जन्म देने में कुछ ही मिनट दूर हो, लेकिन फिर भी वो अपनी रक्षा कर सकती है, तो शायद अभी मेरी पत्नी को इससे दूरी रखो और आओ मुझसे फाइट करो। तो वो डीमन कह रहा होता है तुम्हारे बच्चे का जन्म उसकी अंत की शुरुआत का सिंबल होगा। ये कहते हुए जोरों से हंस रहा होता है और उसके ऊपर अटैक करता है, लेकिन यासुके अपनी सीक्रेट निंजा आर्ट का यूज करता है, जहां वो उसकी तरफ कई सारे रैपिड फायर अटैक करता है, जिसे वो डीमन इजीली डॉज करता है और कहता है पैथा ठीक, ये कितना ज्यादा बेकार है। तभी अचानक उसके सामने यासुके आ जाता है और कहता है क्या तुमने क्या कहा। इसी के साथ वो उसमें काफी जोर से पंच दे मारता है, जो कि देखते हुए वो डीमन कह रहा होता है शिनोबी तुम काफी ज्यादा तेज हो। तो यासुके कहता है हाँ, और डीमन तुम तुम बहुत ही ज्यादा अगली हो। तभी अचानक उसके पीछे से एक पोर्टल ओपन होता है और वो डीमन उसके ऊपर अटैक करता है और ऐसे ही वो कई सारे पोर्टल को ओपन करते हुए उसकी तरफ अटैक करता है, जिसे यासुके बड़ी मुश्किल से डॉज करता है। यहाँ पे वो उसके हाथों को जख्मी भी कर देता है, जो कि देखते हुए वो डीमन बहुत ही ज्यादा गुस्सा होता है और कहता है कि क्या आखिर इसने ये सब कब किया। तभी यासुके आगे बढ़ते हुए अपने secret ninja art lightning viper का यूज़ करता है, जहाँ पे वो काफ़ी तेज़ी से उसे पंच करता है। काफ़ी सारी दीवारों को तोड़ते हुए उसे बहुत ही ज़्यादा दूर फेंक देता है, जहाँ पे उससे कह रहा होता है, कोई भी दुश्मन मेरी वाइपर लाइटनिंग टेक्निक से बच नहीं पाया है। जो कि सुनते हुए वो डीमन कह रहा होता है कि ऐसा है। तभी यासुके अपने सामने देखता है कि वहाँ पे एक शिनोबी है, जो कि देखते हुए वो काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और कहता है, क्या आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? तभी अचानक वो डीमन उसके पीछे आते हुए कह रहा होता है, क्या क्रिम्सन शिनोबी अपने मरे हुए साथी के साथ इस तरह बिहेव करता है? ये कितनी ज़्यादा बेकार बात है। ये देखते हुए वो और भी ज़्यादा हैरान होता है और कहता है, मैं तुम्हें इससे जाने नहीं दूँगा, मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। तभी वो डीमन उसे गले पर वार करते हुए उसे काफ़ी ज़्यादा दूर फेंक देता है, जहाँ पे वो हँसते हुए कह रहा होता है हाँ, हाँ, मेरे दोस्त अलविदा, अब कभी नहीं मिलेंगे। सीन चेंज होता है, हम एनिको को देखते हैं जो कि उसी हालत में बच के भाग रही होती है, जहाँ पे वो मनी मन कह रही होती है, यासुके प्लीज़ ठीक रहना, आखिर ये सब चीज़ें क्या है मुझे समझ नहीं आ रहा। हम देखते हैं उसके पीछे काफ़ी सारे लोग पड़े हुए होते हैं जो कि उसे मारने के लिए बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रहे होते हैं। ये देखते हुए वो अपनी सीक्रेट निंजा आर्ट का यूज़ करती है, जिससे कि वो जो लोग होते हैं वो लोग काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं, यानी कि मारे जाते हैं। लेकिन अब भी काफ़ी सारे लोग होते हैं जो कि उसके पीछे होते हैं। ये देखते हुए वो कह रही होती है कि क्या ये तो बहुत सारे हैं, और वो बहुत ही तेज़ी के साथ भाग रही होती है। तभी उसके पेट में दर्द होने लगता है, वो कह रहा होता है नहीं अभी नहीं। तभी वो शिनोबीज उसके ऊपर अटैक कर देते हैं। ये देखते हुए वो कह रही होती है, ये तो सीक्रेट निंजा आर्ट का यूज़ कर रहे हैं, क्या ये ये भी कर सकते हैं? रुको, ये तो क्रिमिनल शिनोबी है, आखिर उन्हें क्या हुआ? इसी के साथ वो उन्हें रोकने की कोशिश करती है और कहती है हमसे बिल्कुल दूर रहो। इसी के साथ वो उसे काफ़ी पावरफुल पंच मारती है, जिससे कि वो बंदा काफ़ी ज़्यादा दूर जाके गिरता है। लेकिन तब भी एनिको को बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा होता है क्योंकि वो प्रेग्नेंट है। वो अपने पेट को पकड़ते हुए कह रही होती है, प्लीज़ मेरे बच्चे मेरे साथ रहना। तभी अचानक वहाँ पे एक अटैक होता है, इसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा दूर जाके गिरती है और वो खाई में गिरने वाली होती है कि तभी वो उस खाई के छोर को पकड़ लेती है। लेकिन वहाँ पे बाकी शिनोबिस आ जाते हैं जो कि उसे मारने वाले होते हैं। ये देखते हुए वो बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती है और कहती है, यासुके प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। तभी वहाँ पे वो प्रीस्ट आते हुए अपने सीक्रेट निंजा आर्ट का यूज़ करता है, जहाँ भी उन तीनों शिनोबिस को मार डालता है और एनिको से कह रहा होता है, मदर क्या तुम ठीक हो? ये देखते हुए वो कह रही होती है, शिनोबी प्रीस्ट मैंने सोचा था कि तुम मर गए हो, thank you मेरी जान बचाने के लिए। और फिर कुछ समय बाद हम देखते हैं कि वो एक बेबी को जन्म देती है। ये देखते हुए वो प्रीस्ट उससे कह रहा होता है, अनलकीली हमें सीलिंग रिचुअल करने में बहुत ही ज़्यादा देर हो गई है और मैंने द फॉलन से फ्री होने के लिए उसकी लाइफ को एक्सटर्मिनेट कर दिया। ये देखते हुए वो कह रही होती है, ये तो बस एक बच्चा है। तो वो प्रीस्ट कह रहा होता है, दूसरे प्रीस्ट की मर्डर होते ही इस बच्चे का फेट तय हो गया है, जो कि रिचुअल पूरा करने के लिए दो प्रीस्ट की ज़रूरत होती है। जो कि सुनते हुए वो कह रही होती है, प्लीज़ मुझे बताओ यहाँ पे कोई तो रास्ता होगा ही। तो वो प्रीस्ट कह रहा होता है, प्लीज़ एक तरफ़ हटो और इसे मुझे सौंप दो, हम कुछ नहीं कर सकते। सीन चेंज होता है, हम उसी डीमन को देखते हैं जो कि यासुके को बहुत ही बुरी तरीके से मारता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है शिनोबिस की एबिलिटी बहुत ही एजेस से गिर रही है, लेकिन तब भी तुम एक ब्लैक हेलो को ले सकते हो, तुम पावरफुल तो हो। तो यासुके कह रहा होता है, धिक्कार है, जब वो सही होती है तो मैं ऐसे हेट करता हूँ। हमने सिक्स्थ हेल के डीमंस के बारे में सुना था, लेकिन तुम पावर के एक अलग लेवल पर कैसे हो? तुम तो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो। लेकिन एनिको वो अब तक इस जगह से दूर हो चुकी होगी, तो मुझे अब पीछे हटने की कोई भी जरूरत नहीं है। वैसे तुम्हारे अटैक से मुझे थोड़ा दर्द हो रहा है, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें इस बार नहीं छोड़ूंगा। और इसी के साथ वो अपने स्वॉर्ड को बाहर निकालता है और कहता है चलो अब इसे खत्म करते हैं, मैं अब पीछे नहीं हटूंगा। तो ये सुनते हुए वो डीमन कह रहा होता है तुम्हें लगता है कि तुम अपने इस छोटे मोटे टेक्निक से मुझे हरा दोगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। तभी यासुके अपनी पावर को इंक्रीज करता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है मेरा ब्लेड ये किसी अलग तरीके का वाइब्रेटिंग यूज करता है जो कि नॉर्मल में नहीं होती है, और वैसे भी मेरी ब्लेड ने काफी सारे नेगेटिव एनर्जी को अब्सॉर्ब की थी, तो अब बस मुझे इसे तुम पर आजमाना है। ये सुनते वो डीमन कह रहा होता है ये छोटे मोटे गेम खेलना बंद करो इंसान, चलो अब इसे खत्म करते हैं। इसी के साथ वो अपने हेलो का यूज करता है, जो कि देखते हुए वो कहता है गेम्स, तुम वही हो जो कि यहाँ पे गेम खेलने के लिए आया था डीमन, तो इसलिए मैं तो तुम्हारा एंटरटेनमेंट कर रहा हूँ। इसी के साथ वो अपनी secret ninja art heavens crescent का यूज करता है, जिससे कि वो उसके हॉलो को चीर देता है। उसकी पावर इतनी ज्यादा होती है कि वो जगह पूरी की पूरी तबाह हो जाती है, जो कि देखते हुए वो डीमन उसे डॉज करता है और फिर से अपनी एक और अटैक करता है, लेकिन यासुके उसे भी डॉज कर लेता है, जहाँ पे वो वहाँ से गायब भी हो जाता है। ये देखते हुए डीमन कह रहा होता है तो आखिर वो गया कहाँ। तभी अचानक यासुके उसके पास से आते हुए उसके सर को पकड़ता है और उसे जमीन पर दे मारता है, जिससे कि पूरी की पूरी जगह तबाह हो जाती है, जहाँ पे वो उसे पकड़ते हुए काफी ज्यादा दूर फेंक देता है और वो दोनों फाइट करते हुए बाहर आ जाते हैं। ये देखते हुए वो डीमन फिर से अपने हेलो का यूज करता है, लेकिन यासुके इस बार भी अपने स्वॉर्ड से उसे डाइवर्ट कर देता है, जो कि देखते हुए वो डीमन बहुत ही ज्यादा हैरान होता है। वो कहता है क्या आखिर ये ऐसा कैसे कर रहा है। तभी यासुके बहुत ही तेजी के साथ जमीन पे अपने पैरों को मारता है, जिससे कि वहाँ की पूरी की पूरी जमीन डिस्ट्रॉय हो जाती है, जिसे डॉज करते हुए वो डीमन मनी मन कह रहा होता है ऐसा लगता है कि ये कोई ऑर्डिनरी शिनोबी नहीं है, ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। तभी यासुके उसके ऊपर अटैक करता है। यहाँ पर वो डीमन मनी मन कहता है अब नहीं, मैं इस पूरे के पूरे जगह को निकल जाऊंगा। इसी के साथ वो अपने डार्क एनर्जी का यूज करता है, जो कि देखते हुए यासुके घबरा जाता है और उसे देखते हुए कह रहा होता है ये अटैक शायद इसे रोका जा सकता है, एनिको प्लीज तुम ठीक रहना। इसी के साथ वो उसे अपने हाथों से रोकने की कोशिश कर रहा होता है। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए वो डीमन कह रहा होता है वाह तुम एरोगेंट इंसान, ये नेगेटिव एनर्जी का अटैक इसके आसपास के पूरे लाइफ को खत्म कर देता है और यह जगह जल्दी ही गायब होने वाली है। ये देखते हुए यासुके अपनी फुल पावर लगाता है और कहता है इस हमले का प्रेशर बहुत ही ज्यादा है, लेकिन मैं अपने फैमिली या फिर घर में किसी भी चीज को नुकसान पहुंचाने नहीं दे सकता, मैं इसे रोके ही रहूंगा। और इसी के साथ वो उसे काफी जोर से पंच करता है, जिससे कि वो उसके अटैक को नलिफाई कर देता है। दूसरी तरफ ये देखते हुए वो डीमन और भी ज्यादा हैरान होता है। वो कहता है नहीं, नहीं असंभव, ऐसा कैसे हो सकता है, आखिर उसने ऐसा कैसे किया, क्या उसने इसे अपनी will power से रोका, मेरी नेगेटिव एनर्जी ये किसी इंसान के जरिए कैसे खत्म कर दी गई है। इसी के साथ वो कांपने लगता है। वो कहता है लगता है मैं कांप रहा हूँ, ये इसकी एनर्जी ये अभी भी बढ़ रही है। तभी यासुके अपनी फ़िल्म आर्ट का यूज़ करता है और उसके ऊपर अटैक करते जाता है और इस अटैक की वजह से वो डीमन बहुत ही मुश्किल से उसे काउंटर कर रहा होता है। वो मनी मन कह रहा होता है, मैं बहुत ही मुश्किल से अपनी रक्षा कर पा रहा हूँ, तुम कमी ने कही कि आखिर तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? तभी यासुके उसके सीने में देखता है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है, मैं अब अपनी टेक्निक को पढ़ सकता हूँ। इसी के साथ वो अपने स्वॉर्ड को उसके सीने में डाल देता है, जहाँ पे वो अपनी अल्टीमेट निंजा आर्ट का यूज़ करता है और नेगेटिव लाइट को उसके अंदर डाल देता है, जिससे कि वो उस डीमन के बीच एक बड़ा सा छेद कर देता है। ये देखते हुए वो डीमन बहुत ही ज़्यादा हैरान होता है, वो घुटनों पे आ जाता है, वो कहता है, ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है, आखिर तुम कौन हो? तो यासुके कह रहा होता है, ऐसा नहीं है कि कुछ ही सेकंड में ये तुम्हारे लिए मायने रखने वाला है। चलो ठीक है, मेरा नाम सांगो यासुके है और मैं नाइन क्लैन का हेड हूँ और मेरी रैंक क्रिम्सन एम्पायर में सबसे हाईएस्ट है। तो वो डीमन कहता है कि क्लैन हेड, तो क्या ये वही पावर है जिसका यूज़ तुमने नाइट हैंड को हराने के लिए किया था? ये सुनते हुए यासुके हैरान होता है और वो कहता है, नाइट हैंड, तो उस वजह से तुमने इस प्लेस को लोकेट किया, बहुत ही ज़्यादा बुरा है। तभी सीन चेंज होता है, हम उसी प्रीस्ट को देखते हैं जो कि इस बच्चे को मारने के लिए आगे बढ़ रहा होता है, जहाँ पे वो कहता है, वर्ल्ड का बैलेंस बनाए रखने के लिए हमें इस बच्चे को मारना होगा, हमें इसे सेक्रीफाइस करना होगा, तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। ये देखते हुए एनिका कह रही होती है, प्लीज़ रुक जाओ, क्या कोई दूसरा रास्ता नहीं है, ऐसा मत करो। तो प्रीस्ट कहता है, मैंने कहा कि सामने से हट जाओ, मैं इसे मारने वाला हूँ। इसी के साथ वो उसे मारने वाला होता है कि तभी उसके ऊपर अटैक होता है, जिसकी वजह से एनी को काफ़ी ज़्यादा दूर जाके गिरती है। तभी वो देखती है कि वहाँ पे कुछ लोग उसे मारने के लिए आए हुए होते हैं। ये देखते हुए वो कह रही होती है, ऐसा लगता है कि ये रुकने वाला नहीं है और जो कि तुम्हारा सीलिंग रिचुअल तुम्हारे जन्म से पूरा नहीं किया गया है, ये एम्पायर तुम्हें मारना चाहती है। इसी के साथ वो रो रही होती है और कहती है, मेरे बच्चे तुम मरने वाले हो, लेकिन तुम्हें ये भी नहीं पता कि ऐसा क्यों होगा। इसी के साथ वो खड़ा हो जाती है और आगे बढ़ते हुए कहती है, यासुके प्लीज़ इस पेन से अपने आप को मूव ऑन करना और सैकी रियू की तरफ़ देखना, मुझे पता है कि ये सब तुम्हारे हाथों में है और उसके पिता के रूप में तुम्हें इसके मॉम डैड दोनों ही बनना होगा और तुम्हारी वाइफ के रूप में मैं तुम्हें मेरे बीच और एम्पायर के बीच चुनने नहीं दे सकती। इसी के साथ वो अपने स्वॉर्ड को समन करती है और आगे बढ़ती है। वो कह रही होती है, यासुके प्लीज़ इस वर्ल्ड को प्रोटेक्ट करना, मैं अपने परिवार को बचाने के लिए कुछ भी करूँगी। इसी के साथ वहाँ पे एक बड़ा सा धमाका होता है और ये धमाका दूर से यासुके देख लेता है, जो कि देखते हुए वो काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है। तभी ये मौका देखते हुए वो डीमन उसकी आँखों पर वार करता है और उसे घायल कर देता है, लेकिन यासुके उसे दूर हटा देता है और कहता है, तुम कमीने, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा। तभी वो डीमन वहाँ से जाते हुए कहता है, यासुके ये तो बस दर्द की शुरुआत है, मैं तुम्हारी लाइफ को तबाह कर दूँगा, मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं, इस पल को मुझसे छीनने के लिए मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा। और ऐसा लगता है कि मैं अकेले नहीं हूँ जिसने आज रात कुछ खोया है, शायद ये तुम्हारे लिए भी है। और इसी के साथ वो वहाँ से चले जाता है। ये देखते हुए यासुके हाफरा होता है और काफ़ी तेज़ी से उसी जगह में चले जाता है जहाँ पे उसकी वाइफ थी और तभी उसे उसकी वाइफ की निशानी मिलती है और वहाँ पे काफ़ी सारे लाश होते हैं जो कि जले हुए होते हैं, जहाँ पे वो एक लाश को देखते हुए काफ़ी ज़्यादा सैड होता है और वो रोते हुए जोरों से चिल्ला रहा होता है और वहाँ पे इसी के साथ बारिश भी हो रही होती है। सीन चेंज होता है, हमें क्रिम्जन स्टार एम्पायर हेडक्वार्टर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे हम दो बच्चों को देखते हैं, जहाँ पे एक लेडी कह रही होती है सेकिर्यू अब शायद तुम्हें बेड में चले जाना चाहिए। तो ये सुनते हुए सेकिर्यू कह रही होती है, मौसी मीजू की क्या मॉम आज रात वापस आ रही है, क्या वो ठीक हो जाएगी? तो ये सुनते हुए वो लेडी कहती है ऑफ कोर्स वो ठीक हो जाएगी, चलो हम लोग सो जाते हैं और कल जब तुम जागोगे तब तुम अपने छोटे भाई से मिल सकोगे। ये सुनते हुए सेकिर्यू काफी ज्यादा खुश होता है और कहता है ठीक है मौसी मिजुकी, मैं अब इंतजार नहीं कर सकता। और फिर तेरह साल बीत जाते हैं, हमें एक सिटी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे हम एक बच्चे को देखते हैं जो कि काफी तेजी से उस सिटी पे पार्कोर कर रहा होता है, यानी कि एक छत से दूसरे छत पे भाग रहा होता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है धिक्कार है, ऐसा लगता है कि मुझे देर हो जाएगी, लगता है वो मुझे इससे हरा देगी। तभी वो देखता है कि उसके सामने से कोई बहुत ही तेजी से आगे चले जाता है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है नहीं तुम मुझसे जीत नहीं सकते। ये कहते हुए वो काफी तेजी से आगे कूदता है, लेकिन तभी उसका पैर फिसल जाता है और वो नीचे गिरने ही वाला होता है कि तभी वो इंसान उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है छोटे थोड़ा सावधान रहो, मुझे यकीन है कि मुझे तुम्हें ये बताने की जरूरत नहीं है कि मौत का मतलब क्या है, अगर तुम हार गए तो तुम्हारी मौत है। ये सुनते हुए वो लड़का एक स्माइल देता है और वहाँ से कूदते हुए उसके पीछे चले जाता है, जहाँ पे वो काफी तेजी से आगे की ओर भागने लगता है। वो कहता है मदद के लिए thank you, लेकिन तुम हारने वाले हो। इसी के साथ वो आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है आखिरकार मैंने उसे हरा दिया, अब मैं जीतने वाला हूँ। इसी के साथ वो अपने अपार्टमेंट में पहुंच जाता है, जहाँ पे वो बहुत ही ज्यादा खुश होता है और कहता है आखिरकार मैं जीत गया हूँ। और ये कहते ही वो अपने दरवाजे को खोलता है, तभी अचानक उसे बहुत ही जोरों से एक पंच पड़ता है और इससे उसकी हालत खराब हो जाती है। तभी वो लेडी उसे कह रही होती है तुमने मुझे धोखा दिया, तो वो कह रहा होता है हाँ हाँ मैं इम्प्रूव करूंगा, वैसे आखिर तुम कब मेरे आगे चले गए? तो ये सुनते हुए वो लेडी कह रही होती है गैस करो हम दोनों के पास ऐसी बहुत सारी तरकीबें हैं। तभी वो कह रहा होता है चलो अब खाने का टाइम हो चुका है। इसी के साथ वो अपने रामेन में उस गर्म पानी को डालता है और कहता है रामेन की खुशबू ये काफी ज्यादा बढ़िया है। तभी अचानक उसे एक चप्पल आके पड़ता है, लेकिन वो उसे डॉज कर लेता है और हंसते हुए कह रहा होता है तुमने तो मुझे आज मिस कर दिया है। तभी अचानक एक और चप्पल उसके मुंह पे आके गिरता है और तभी एनी को उससे कह रही होती है जल्दी से अपने हाथों को धो लो, मैंने तुम्हें खाने से पहले सफाई के बारे में क्या बताया था। ये सुनते हुए वो लड़का कहता है हाँ हाँ मैं हाथ धोने ही वाला था। इसी के साथ वो उसे खाने लगता है, जहाँ पे वो लोग न्यूज देख रहे होते हैं, जहाँ पे बताया जाता है कि एक आदमी जो कि अचानक और हर किसी को मार रहा है। वो रिपोर्टर कह रहा होता है ऐसा लगता है कि वो आदमी काफी ज्यादा गुस्से में है, पुलिस उसे एक घंटे से शांत करने की कोशिश कर रही है, लेकिन वो तब भी शांत नहीं हो रहा है। तो उसे देखते हुए वो दोनों काफी ज्यादा हैरान होते हैं। दूसरी तरफ हम उसी जगह का सीन देखते हैं जहाँ पे वो पुलिस उस लड़की को देखते हुए कह रहे होते हैं बच्चे अपने हथियार को जमीन पर रख दो और प्लीज अपने आप को हमारे हवाले कर दो। तभी वो जो बच्चा होता है वो उनकी तरफ अटैक कर देता है। ये देखते हुए वो पुलिस उस पर गोलियां चलाते हैं। दूसरी तरफ ये सेंसर करते हुए वो रिपोर्टर कह रहा होता है चलो सब कुछ कंट्रोल में है, तो आप लोगों को घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो अभी एनिका उस न्यूज को बंद कर देती है, जो कि देखते हुए वो लड़का कहता है आखिर उस आदमी के साथ क्या हुआ है।
इसकी आंखें ऐसी क्यों थी? तो एनी को कह रही होती है, तुमने देखा है ना जब कोई नशा करता है तो क्या होता है, ये वही है। ये सुनते हुए वो लड़का कहता है हाँ मुझे पता है और मैं अभी तेरह साल का हूँ तो मुझे शराब पीने की कोई भी इजाजत नहीं है। तो एनी को उससे कह रही होती है हाँ ठीक है, वैसे आज तुमने बहुत ही अच्छा किया, तुम बेहतर और होशियार होते जा रहे हो और जीतने के लिए तुम्हें सबसे तेज और मजबूत होने की जरूरत नहीं है। तो वो कह रहा होता है ये आपके लिए आसान हो सकता है लेकिन मेरे लिए नहीं, वैसे भी क्या फर्क पड़ता है, मैं अब भी हार ही गया हूँ लेकिन एक दिन मैं जरूर तुम्हें हरा दूंगा। तो एनी को कह रही होती है हाँ ये हुई ना बात, कभी हार को एक्सेप्ट मत करना, जीतने का कोई ना कोई रास्ता होता है। तो वो कह रहा होता है हाँ हाँ मुझे पता है, स्ट्रॉन्गेस्ट और फास्टेस्ट और हाँ सबसे स्मार्टेस्ट। वैसे हम हमेशा की तरह ये रैंडम ट्रेनिंग क्यों करते हैं, जहाँ तक मुझे याद है हम तो ये कब से कर रहे हैं। तो एनी को कह रही होती है इससे तुम स्ट्रांग हो सकते हो। ये सुनते हुए वो कहता है हाँ लेकिन मुझे लगता है कि मैं ऑलरेडी स्ट्रांग हूँ। इसी के साथ वो अपनी बॉडी को दिखाता है, जो कि देखते हुए एनी को उसे बहुत ही जोरों से कोनी मारती है और कहती है क्या तुम इसके बारे में श्योर हो? इससे उसे बहुत ही ज्यादा दर्द होता है और वो कह रहा होता है मॉम सीरियसली ये काफी ज्यादा दर्दनाक है। वैसे ये सब ट्रेनिंग और इधर उधर घूमना ये सब किस लिए? मुझे ऐसा लगता है कि मैं सच में कभी भी इसे समझ नहीं पाऊंगा। और हाँ मैं अपने फैमिली में से किसी भी मेंबर से नहीं मिला हूँ, हम बहुत ही मुश्किल से बाहर निकलते हैं, या फिर ये कहो कि हम लोग एक वैम्पायर की तरह रहते हैं। एनी को उससे कह रही होती है यू इसे समझाना इतना आसान नहीं है, हम एक दिन इसके बारे में बात करेंगे। तो यू यानी कि हमारा मेन कैरेक्टर, हाँ हाँ इसका नाम यू है, वो कह रहा होता है हाँ हाँ आप तो पांच सालों से यही कहते जा रहे हो और आप मुझे कुछ भी नहीं बताते हो, और यहाँ पे सिर्फ मेरा एक ही दोस्त है और वह एक कुत्ता जो कि सिर्फ खाता है और सोता है। ये सुनते हुए वो कुत्ता काफी ज्यादा गुस्सा होता है। तभी एनी को कह रही होती है यू तुम इतना मत सोचो, टाइम आने पे तुम्हें सब कुछ पता चल जाएगा। तो यू कह रहा होता है कि क्या मैं इस बारे में कुछ भी नहीं जानता हूँ कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से हूँ, यहाँ तक कि मैंने अपने डैड की तस्वीर भी कभी नहीं देखी है। तो एनी को कह रही होती है अभी टाइम नहीं आया है यू, एक दिन तुम्हें इसके पीछे की रीजन पता चल जाएगी और अभी के लिए तुम्हें बस इतना जानना है कि वो इंसान सबसे ज्यादा ग्रेट है जिसे मैं अब तक जानती हूँ। तो ये सुनते हुए वो कह रहा होता है हाँ मुझे यकीन है कि वो वही होंगे। तो एनी को कह रही होती है हाँ ठीक है यू, तुम आज के लिए चोंगी को बाहर घुमाने के लिए जा सकते हो और हाँ आधे टाइम लॉकर डिपो स्टेशन से अपना जन्मदिन का गिफ्ट ले लेना, वो आज ही आ जाएगा। ये सुनते हुए यू एक अजीब सा मुंह बनाता है, जो कि देखते हुए एनी को कह रही होती है वैसे तुम्हें पता है तुम्हारे वापस आने पर मैं तुम्हें तुम्हारे डैडी के बारे में कुछ बताऊंगी, तो इसलिए अपनी बाइक को साथ ले जाओ और जल्दी वापस आ जाना, वैसे भी बाहर अंधेरा हो रहा है। तो यू कह रहा होता है हाँ मुझे लगा था कि वैम्पायर्स को अंधेरा पसंद है। के साथ वो चंकी को लेते हुए बाहर निकल जाता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है तुम्हें सच में स्नैक्स बंद करने की जरूरत है, तुम बहुत ही ज्यादा मोटे हो गए हो चंकी। ये सुनते हुए चंकी गुस्सा होता है। तभी वो एक मांगा स्टोर को देखता है और कहता है अरे हाँ शायद आज नया वॉल्यूम आने वाला है, मुझे चेक करना चाहिए। तभी वो देखता है कि वहाँ पे कोई भी मांगा नहीं आया है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है मुझे लगता है कि मुझे एक और सप्ताह इंतजार करना होगा। तो उसे देखते हुए वो जो शॉपकीपर होता है वो कहता है आखिर ये बच्चा फिर से यहाँ पे कैसे आया। तभी यू पास में चल रही न्यूज को सुनता है, जहाँ पे बताया जाता है क्या इन सब के पीछे कोई दवा हो सकती है। जापान के आसपास हो रहे ऐसे हमले आखिर इसकी वजह क्या होगा? जहाँ पे जो लोग लापता हो गए हैं वो एक अजीब भाषा बोलते हुए दिखे हैं और अचानक हमला करते हुए दिखाए गए हैं। आखिर ऐसा क्या हुआ होगा कि लोग ऐसा कर रहे हैं? ये देखते हुए यू कह रहा होता है वो लोग लापता हो रहे हैं और दूसरे पर हमला कर रहे हैं। तभी वो किसी आदमी को रिपोर्ट करते हुए देखता है, जहाँ पे वो आदमी कह रहा होता है मैं दोपहर के बाद घर जा रहा था, तभी मेरे पास कुछ आके गिरा। मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि मैंने आसमान में एक इंसान को देखा था और हाँ मेरे पास वो फुटेज भी है। और इसी के साथ वो उस फुटेज को बाहर निकालता है जहाँ पे वो सभी को दिखाया जा रहा होता है, जहाँ पे बताया जाता है आखिर ये क्या होगा कि ये किसी तरह का ड्रग है। ये सब देखते हुए यू कह रहा होता है उस आदमी और उस मॉम ने कहा था कि हम यहाँ पे इसलिए आए क्योंकि ये जगह सेफ है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा। तभी हम एक बच्चे को देखते हैं जो कि गुब्बारे को लेते हुए आगे बढ़ रहा होता है, जिसका रिफ्लेक्शन वो अपने सामने के शीशे में देख लेता है और तभी अचानक उस बच्चे के सामने एक गाड़ी आ जाती है जो कि उसे ठोकने वाली होती है। ये देखते हुए यू काफी ज्यादा हैरान होता है और उसे रोकने के लिए वो अपनी साइकिल को उस कार के नीचे फेंक देता है, जिसकी वजह से वो कार वहाँ से घूम जाती है। और ये मौका देखते हुए यू उस बच्चे को बचा लेता है और कहता है क्या तुम ठीक हो? ये देखते हुए वो बच्चा काफी ज्यादा घबरा जाता है। तभी वो आदमी बाहर निकलते हुए कह रहा होता है हे बच्चे आखिर तुम क्या कर रहे हो? तभी इस बच्चे की माँ वहाँ पे आते हुए कह रही होती है हे भगवान मैंने एक सेकंड के लिए तुमसे अपनी नजर हटा ली थी, तुम्हारा शुक्रिया। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए वो शॉपकीपर कह रहा होता है वाह क्या स्टंट है, वो बच्चा जरूर पागल होगा। तभी यू देखता है कि उसका बाईसाइकिल पूरी तरीके से खत्म हो चुका है, यानी कि टूट गया होता है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है अरे नहीं मेरा बाइक, अब मेरी मॉम तो मुझे मार डालेगी। इसी के साथ वो चंकी को लेते हुए आगे बढ़ता है और रोते हुए कह रहा होता है मैं उस बाइक को पिछले पांच सिटीज से लेके आया था, मुझे आशा है कि मॉम मेरी कहानी पर विश्वास करेगी क्योंकि मेरी बाइक खत्म हो चुकी है। तो चलो स्टेशन पर जाने के लिए कोई शॉर्टकट रास्ता ढूंढते हैं। इसी के साथ वो आगे बढ़ रहा होता है जहाँ पे वो एक पुल से गुजरता है, तभी उसे किसी की आवाज आती है। ये देखते हुए वो रुक जाता है और कहता है रुको चंकी, क्या यहाँ पे कुछ गलत है? तभी किसी की चिल्लाने की आवाज आती है। वो कह रही होती प्लीज मुझे बचाओ। और हम देखते हैं कि एक आदमी एक लेडी को घसीटते हुए ले जा रहा होता है। ये आवाज सुनते हुए यू नीचे उतर जाता है और कहता है किसी ने मुझे मदद के लिए कॉल किया है, मुझे जाना ही होगा। ये कहता है वो उस टनल की तरफ जा रहा होता है और कहता है ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, लेकिन मुझे कुछ करना ही होगा। इसी के साथ वो अपने फोन को जलाता है और कहता है ये जगह तो बाकी में बहुत ही ज्यादा डरावनी है, मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, क्या मुझे पुलिस को कॉल करना चाहिए? इसी के साथ वो अपने फोन को बाहर निकालता है। तभी वो देखता है कि वहाँ पे नेटवर्क भी नहीं है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है शिट मेरा नेटवर्क ये भी नहीं है, तो आखिर मैं करूँ क्या? तभी वो अपने सामने एक आदमी को देखता है जो कि वहाँ पे खड़ा होता है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है हे क्या तुम ठीक हो? तभी वो आदमी अजीब तरीके से चिल्ला रहा होता है और कहता है वो मेरा है, वो मेरा है। इसी के साथ वो अपने नाखूनों से उस दीवार को खरोच रहा होता है जिससे कि उसकी नाखून में निकल रही होती है। ये देखते हुए वो कहता है हे तुम क्या कर रहे हो, कि क्या तुम ठीक हो? तभी वो अपने ऊपर और एक आदमी को देखता है। ये देखते हुए वो घबरा जाता है और कहता है क्या आखिर ये सब क्या है? और ये कहते हुए वो वहाँ से भागने लगता है। वो कहता है, नहीं नहीं नहीं, ये कोई नेचुरल चीज नहीं है, मुझे यहाँ से भागना होगा। तभी उसके सामने वही लेडी आ जाती है, जो कि देखिए वो कहता है कि क्या एक लेडी, अब मैं क्या करूँ? सीन चेंज होता है। हम एनिका के घर का सीन देखते हैं, जहाँ पे एनिका यू के बर्थडे पार्टी की तैयारी कर रही होती है। वो कह रही होती है, मुझे लगता है कि ये हो चुका है और मैं सेम डेकोरेशन का सालों से यूज कर रही हूँ, लेकिन प्रॉब्ली वो इस पर ध्यान नहीं देगा। इसी के साथ वो एक केक भी बनाती है और कहती है, बर्थडे का केक भी आ चुका है और ये बिल्कुल सही है, सब कुछ एकदम तैयार है और अब तक तो उसे आ जाना चाहिए। तभी अचानक इसके दरवाजे पर चंकी आता है, जो कि काफी जोर से भौंक रहा होता है। ये देखते हुए वो कहता है, चंकी तुम और यहाँ पे तुम अकेले क्यों आए हो और आखिर यू कहाँ पे है? सीन चेंज होता है। हम उसी लेडी को देखते हैं जो कि यू से कह रही होती है, तुम कमीने, तुम हमारे जाल में फंस चुके हो बच्चे। ये देखते हुए यू काफी ज्यादा घबरा जाता है और कहता है, आखिर तुम्हारे साथ हुआ क्या है? तुम तो इंसान नहीं हो, मुझसे दूर हटो। ये कहते हुए पीछे हट रहा होता है कि तभी वो नीचे गिर जाता है, जहाँ पे उसका फोन भी काफी ज्यादा दूर जगह गिरता है। ये देखते हुए वो कहता है, मेरा फोन, मैं अब कुछ भी देख नहीं पाऊंगा। इसी के साथ वो काफी तेजी से उस फोन को उठा लेता है और आगे की तरफ देखता है। तभी वो लेडी वहाँ से गायब होती है। ये देखते हुए वो कहता है कि क्या वो लेडी गायब हो चुकी है? तो आखिर वो कहाँ चली गई है? लेकिन मुझे बस इस सुरंग से बाहर निकलना होगा, मुझे किसी भी तरह यहाँ से बचना होगा। तभी उसके पीछे से बाकी दो डीमन आते हैं और कह रहे होते हैं, तुम मेरे हो, हम तुम्हें मार डालेंगे। ये देखते हुए वो और भी ज्यादा घबरा जाता है और वहाँ पे एक बोतल उठाते हुए उनमें से एक पे दे मारता है और कहता है, मुझसे दूर रहो। इसी के साथ वो वहाँ से भागने लगता है। वो कहता है, ये एक बुरा सपना है, ये सच नहीं हो सकता। तभी वो जो मॉन्स्टर है वो उठता है और उसकी तरफ फिर से भागने की कोशिश करता है। यू भाग रहा होता है और चिल्लाते हुए कहता है, क्या कोई है जो कि मेरी मदद करेगा? प्लीज कोई मुझे बचाओ। और ये कहते हुए वो आगे भाग रहा होता है। तभी अचानक उसके चेहरे पे एक किक पड़ता है, जिससे कि वो बहुत ही ज्यादा दूर जाके गिरता है और वो लेडी वहाँ पे आते हुए कह रही होती है, तुम कहीं नहीं जाओगे, तुम यहीं पर ही रहोगे। ये देखते हुए वो कहता है, आखिर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? तो प्लीज मुझे छोड़ो, मुझे जाने दो। तभी वो लेडी उसे उठाते हुए दूसरी तरफ पटक देती है और कहती है, सबसे पहले मैं उन्हें हराती हूँ, फिर मैं उनका थोड़ा सा खून बहाती हूँ। और जिस पल ऐसा होता है वो खुद को बचाने के लिए नाकामयाब हो जाते हैं। और जब इंसान की हालत ऐसी हो जाती है तो वो कुछ भी नहीं कर सकता। ये देखते हुए यू अभी भी भागने की कोशिश करता है तो वो उसके पास आते हुए कहती है, क्या तुम अभी भी हिल रहे हो? क्या तुम ये सोच रहे हो कि तुम यहाँ से भाग पाओगे? बिल्कुल नहीं। इसी के साथ वो उस पर अटैक करते हुए उसे घायल कर देती है और कहती है, अब तुम मरने वाले हो। ये देखते हुए यू रोने लगता है और कहता है, प्लीज कोई मुझे बचाओ। तो वो लेडी कहती है, ऐसी कोशिश करना बंद करो, तुम कभी बच नहीं पाओगे। दूसरी तरफ यू की हालत काफी ज्यादा खराब होती है। वो मनी मन कहता है, मैं मर नहीं सकता, मैं यहाँ तो बिल्कुल नहीं, अभी तक मेरा कोई प्रॉपर फ्रेंड भी नहीं है और मैं अभी तक अपने डैड से भी नहीं मिला हूँ, मैं ऐसे नहीं मर सकता। तभी वो लेडी आगे बढ़ते हुए कहती है, अब तुम्हारा सोल मेरा होगा। वो उसे मारने वाली होती कि तभी अचानक से उसके पीछे वाले जो दो डीमन होते हैं उनके सिर अलग हो जाते हैं और तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे एनी को आ जाती है, जो कि देखते हुए यू कहता है, मॉम आप यहाँ पे। तभी एनी को कह रही होती है मेरे बेटे से दूर रहो। ये कहते हुए वो उसे काफी तेजी से पंच करती है, लेकिन वो उससे बच जाती है। तभी वो देखती है कि यू बेहोश हो चुका है, जो कि देखते हुए वो कहता है यू बस थोड़ी देर के लिए रुको, मैं इसे संभाल लूंगी। तभी वो लेडी कहती है आखिर तुमने उन्हें कैसे मारा, मुझे जवाब दो। तो एनी को कहती है तो तुम भूल सकते हो और पोजेस्ड लोगों को फ्रीली मैनिपुलेट कर सकते हो। थर्ड हेल के डीमंस में कॉन्शियसनेस की लेवल और एबिलिटी नहीं होती है, जब तक तुम्हें किसी हाई रैंक वाले डीमन ने ना भेजा हो तो तुम ये सब कर रहे थे। सुनते हुए वो लेडी हंस रही होती है। तो एनी को कहती है अब किसी भी तरह से मैं तुम्हें मारने वाली हूँ। ये देखते हुए वो जो डीमन होती है वो काफी तेजी से आगे बढ़ती है और कहती है पागल औरत, आज तुम मरने वाले हो, तुम्हारे इस स्पिरिट को कंज्यूम करने के बाद तुम्हारी ये बॉडी मेरा नया बॉडी होगा। इसी के साथ वो उसके ऊपर अटैक कर देती है। तभी अचानक एनी को उसके अटैक को डॉज कर लेती है और वहाँ से यू को लेते हुए भागने लगती है और उसे एक सेफ जगह रख देती है जहाँ पे वो कह रही होती है अनफॉर्चुनेटली मैं तुम्हें बचा नहीं सकता क्योंकि तुम थर्ड हेल के डीमन हो, तो अब तुम मरने वाले हो और मैं जानती हूँ कि तुम्हारी गलती नहीं है कि तुमने लोगों को मार दिया, लेकिन तुम्हें मेरे बेटे पर हाथ नहीं उठाना चाहिए था। और इसी के साथ वो भी आगे बढ़ती है और उसे बहुत ही जोरों से किक मारते दूर फेंक देती है, जो कि देखते हुए वो डीमन कह रही होती है तुम तुम तो उनमें से एक हो, क्रिम्सन शिनोबी, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। तभी एनी को उसका सिर पकड़ लेती है और कह रही होती है प्लीज मुझे माफ कर देना, लेकिन मैं तुमको बचा नहीं सकती। इसी के साथ वो उसकी स्पिरिट को जला देती है, जिसके बाद वो यू को अपने कंधे पे ले लेती है और कहती है यू हम घर जा रहे हैं और मुझे लगता है कि अब तुम्हें नहा लेना चाहिए, वैसे भी आज तुम्हारा बर्थडे है। इसी के साथ वो उसे लेते हुए काफी तेजी से वहाँ से निकल जाती है। तभी कुछ समय बाद हम देखते हैं कि वहाँ पे एक पोर्टल ओपन होता है जहाँ पे वही डीमन अपीयर होता है और कहता है आखिर इतने लोगों को किसने मारा, आखिर कौन इतना स्ट्रांग होगा। इसी के साथ वो अपने सामने सेकंड और थर्ड हेल के डीमन को देखता है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है थर्ड हेल का डीमन तो ये भी मारा गया, आखिर ये कौन हो सकता है। तभी अचानक वो वहाँ पे एक स्मार्टफोन को देखता है, जिसे देखते हुए वो उसे उठा लेता है जहाँ पे खून लगा हुआ होता है। वो कह रहा होता है ह्यूमन ब्लड, ये कहते हुए वो उसे चाट लेता है, जो कि देखते हुए वो कहता है ये तो जेमलाइन ब्लड है। तभी अचानक वो जो फोन होती है वो ऑन हो जाती है, जहाँ पे वो एनिको का फेस देखता है। ये देखते हुए वो बहुत ही ज्यादा हैरान होता है। वो कहता है ये फेस ये तो वही लेडी का है, क्या वो अभी भी जिंदा है? और ये लड़का ये तो बिल्कुल उसी की तरह दिखता है, क्या ये दोनों बच गए? ये देखते हुए वो जोरों से हंसने लगता है और कह रहा होता है अब ये दोनों मेरे हैं, मैं उन्हें छोड़ूंगा नहीं और अब आखिर में मैं इस पावर को हासिल करूंगा। The first flame. Scene change होता है, हमें एनिको के घर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे यू की आँख खुलती है और वो ये देखते हुए काफी ज्यादा हैरान होता है। वो कहता है मैं, मैं कहाँ पे हूँ, जहाँ पे उसका जो बैग होता है वो काफी ज्यादा दर्द कर रहा होता है। तभी उसकी मामा से कह रही होती है तुम घर वापस आ चुके हो और तुम्हें अपना सामान पैक कर लेना चाहिए, हमें यहाँ से जाना होगा। तो वो कह रहा होता है जब तक आप नहीं बताएंगे कि ये सब क्या हो रहा है मैं यहाँ से कहीं नहीं जाने वाला। मैंने आपको वहाँ पे देखा था और आपके हाथ वो चमक रहे थे, आखिर उनके साथ क्या हुआ था? इसी के साथ वो औरत आखिर क्या गड़बड़ थी? तभी एनी को एक बॉक्स से शुरिंकन बाहर निकालती है। तो उसी तरफ़ अचानक यू की पसलियाँ दर्द करने लगती है। वो क्या रहा होता है, मेरे रिब्स ये तो दर्द हो रहे हैं। और मॉम आप मुझे क्यों नहीं बता रही है कि यहाँ पे क्या हो रहा है? तभी अचानक एनी को उस वो शुरिंकन फेंक देती है, जो कि यू के पीछे जाते हुए उन मॉन्स्टर पे लग जाता है, जो कि देखते हुए यू और भी ज़्यादा घबरा जाता है। वो मनी मन कहता है क्या ये सब क्या है? और मेरे पीछे अचानक ऐसी कोल्ड फीलिंग क्यों आ रही है? मुझे ऐसे फीलिंग क्यों आ रही है? तभी अचानक उसका एक आँख चमकने लगता है। ये सब देखते हुए एनी को कह रही होती यू मेरे आवाज़ पर ध्यान दो। ये हेल के डीमंस तुम्हें पोजेस करने की कोशिश कर रहे हैं तो उन पर ध्यान मत दो और मेरी बात सुनो। इसे डॉज करो। इसी के साथ वो उस पर वार करते हुए उनमें से कई स्पिरिट को मार डालती है और उसे प्रोटेक्ट करती है। ये देखते हुए यू कहता है, ये क्या हो रहा है और आप ये क्या कर रहे हो? डीमंस तो सच में एग्जिस्ट नहीं करते हैं। तो एनी को कह रही होती तुम बस शांत हो जाओ और मेरे पीछे रहो, बाकी सब मैं संभाल लूँगी। और हाँ ये नॉर्मल है कि तुम फ़र्स्ट हेल के डीमन को नहीं देख सकते, इसीलिए मुझे तुम्हारे साथ ऐसा करने की ज़रूरत है बेटे, प्लीज़ मेरी बातों पर ध्यान दो। तो ये सुनते हुए वो कह रहा होता है मम्म आपकी उंगलियाँ, ये सब क्या हो रहा है? तो एनी को एक स्पेल करते हुए कह रही होती है, उन आँखों को भूल जाओ जिन्होंने तुम्हें पूरी ज़िंदगी के लिए अंधा बना दिया है। यू अपनी आँखों को बंद करो। ये देखते हुए वो अपनी आँखों को बंद कर लेता है और कह रहा होता है, मॉम आखिरकार ये हो क्या रहा है? तो एनी को कहती है, आखिरकार तेरह सालों में पहली बार तुम्हारी आँखें खुलने वाली है। तो वो कंफ्यूज होता है और कहता है, क्या मेरी आँखें? एनी को उससे कह रही होती है, तुम ध्यान लगाओ और अपने माइंड के आसपास के केओस को क्लियर करो, अपने दिल से धड़कते हुए शोर को शांत करो और अब अपनी आँखें खोलो। ये सुनते हुए वो अपनी आँखों को खोलता है, जहाँ पे वो अपने सामने उन्हीं स्पिरिट्स को देखता है। ये देखते हुए वो कह रहा था, मॉम अब ये क्या है? तभी एनी को वहाँ पे आते हुए अपनी स्वॉर्ड से उन सारे के सारे घोस्ट को काट डालती है। ये देखते हुए यू काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है। एनी को कह रही होती है, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, अभी तक तुम तैयार नहीं हुए हो। वैसे यू, मैंने तुम्हें बहुत कुछ नहीं बताया है। तो यू कह रहा होता है, मॉम आखिर आप किस बारे में बात कर रहे हैं और ये सब क्या चीजें हैं? इसी के साथ आपके पास क्या ये ब्लेड है और ये इस तरह चमक क्यों रहा है? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। और हाँ, आप डरे हुए क्यों नहीं हो? आप बहुत ही शांत लग रहे हो, ये सब हो क्या रहा है? तो उसकी मॉम से कह रही होती है, यू ये जो चीज है ये फ़र्स्ट हेल के डीमंस है, लेकिन जहाँ से मैं हूँ वहाँ से हम इसे अदर्स कहते हैं। ये उन लोगों की बॉडी पर कब्जा कर सकते हैं जो कि दुखी, डरे हुए और गुस्से या फिर मौत के करीब हो। तो बस अपना फोकस बनाए रखो। तो अभी हम उनके घर के बाहर देखते हैं जहाँ पे काफी सारे वही डीमंस होते हैं जो कि उन्हीं की तरफ़ आ रहे होते हैं। तभी कुछ डीमंस वहाँ से कुछ ज़िंदा लोगों को पोजेस कर लेते हैं, जिनकी बॉडी को कंट्रोल करते हुए वो यू के घर की तरफ़ आ रहे होते हैं। ये सब आवाज़ सुनते हुए यू कह रहा होता है, मॉम क्या आप ये सुन सकते हैं? तभी अचानक से एक आदमी वहाँ पे खिड़की तोड़ते हुए आ जाता है और ऐसे ही कई सारे लोग आते जाते हैं। ये देखते हुए वो कह रहा होता है, ये तो वही शैतान की तरह दिखते हैं जो कि सुरंग में थे, आखिर ये हमारे पीछे क्यों है? तो उसकी मॉम कह रही होती है, यू तुम बस मेरे पीछे रहो और कहीं बाहर मत जाना। तो ये सुनते हुए वो कह रहा होता है, मॉम ये तो बहुत सारे हैं, हमें यहाँ से भागना होगा। इसी के साथ वो बाहर की ओर भागने लगता है और कहता है, हम सीढ़ी से नीचे भाग सकते हैं, लेकिन आखिर हमारे साथ ये सब क्या हो रहा है? तभी वो अपने आगे देखता है, जहाँ पे और भी सारे पोजेस इंसान वहाँ पे आ रहे होते हैं। ये देखिए वो कहता है, ये तो यहाँ पर भी पहुँच गए। ऐसा लगता है कि मानव सिटी में सभी लोगों को पोजेस कर लिया गया हो और ये बहुत ही सारे हैं। इसी के साथ उसके हाथ पैर कांपने लगते हैं। तभी जो चंकी होता है, वो उसे खींचने लगता है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है हाँ हमें मॉम के पास वापस जाना होगा। और इसी के साथ वो फिर से अपनी मॉम की ओर भागता है। तभी वो देखता है कि एनी को सारे के सारे लोगों को मार डालती है। ये देखते हुए वो कहता है कि क्या मॉम, क्या आपने सच में इन लोगों को मार डाला? तो वो कह रही होती है, ये मरे नहीं है, इन्होंने बस अपने कॉन्शियसनेस को खो दिया है। तभी यू के ऊपर वो मॉन्स्टर्स अटैक कर देते हैं, जो कि देखते हुए एनी को अपनी सीक्रेट निंजा आर्ट का यूज़ करती है और उसे मारते हुए बाकी सभी को भी मारने लगती है। दूसरी तरफ़ ये सब देखते हुए उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है। एनी को कह रही होती है, यू नेक्स्ट टाइम तुम बस मेरे पीछे रहोगे और मेरी बात सुनोगे और चिंता मत करो, वो मरे नहीं है, वो बस सो रहे हैं। यहाँ की सिचुएशन सच है और मैं चाहती हूँ कि तुम शांत रहो। तो यू कह रहा होता है, मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये सब इस तरह होगा, मैं बहुत ही मुश्किल से चढ़ पा रहा हूँ। तभी बाकी डीमंस भी वहाँ पे आ जाते हैं, लेकिन टाइम रहते हुए एनी को अपने चारों तरफ़ एक शील्ड क्रिएट कर लेती है और उसे कह रही होती है, तुम बस इस एरिया के अंदर रहो, यहाँ पे हम लोग सेफ़ रहेंगे और अभी के लिए ये हमारे लिए ठीक होना चाहिए, लेकिन मेरी तेंची खत्म होने वाली है। इसी के साथ वो मनी मन कह रही होती है, आखिर इन सभी को पोजेस कौन कर रहा है? तभी वो जो शील्ड होती है वो टूटने लगती है। ये कह रहा होता है, ये शील्ड ये तो टूट रही है। दूसरी तरफ़ एनी को मनी मन कह रही होती है, तुम बस वहीं पर ही खड़े रहो, मैंने सोचा था कि मैं तुम्हें बता दूँगी और आज तुम्हारा बर्थडे था तो इसलिए मैं तुम्हें आज बताने वाली थी। इसी के साथ वो उसे कह रही होती है, तेरह साल पहले तुम्हारे जन्म की रात को कुछ हुआ था। तो ये सुनते हुए यू कह रहा होता है, मॉम मुझे नहीं लगता कि ये टाइम बात करने के लिए ठीक रहेगा। तो वो कह रही होती है, मुझे अपनी मौत का नाटक करना पड़ा और फिर अपने घर क्रिम्जन स्टार एम्पायर से भागना पड़ा। मैंने वो सब कुछ छोड़ दिया था जो कि मुझे पसंद था, तुम्हारे डैड और सब कुछ। तभी अचानक से वहाँ पे बड़ा सा ब्लास्ट होता है जिससे कि उसकी शील्ड भी टूट जाती है और वहाँ पे वही डीमन आता है जो कि हँसते हुए कह रहा होता है, वाह तुम तो मर गए थे, आखिर तुम ज़िंदा कैसे हो चुके हो? और मुझे लगा कि ये वही लड़का है जो कि बच गया होगा, तुम तो बिल्कुल उस लड़के जैसे ही दिखते हो, वाह कितनी अच्छी बात है। तो अब मैं चाबी ले लूँगा, उसके ब्लड का इस्तेमाल सील तोड़ने के लिए करूँगा। ये सुनते हुए यू कह रहा होता है क्या सील की, आखिर ये सब क्या है? तभी एनी को कह रही होती है, यू ये सिक्स्थ हेल का डीमन है और वो हम सबसे बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और वो तुम्हें मारने के लिए आया है। तभी वो डीमन कह रहा होता है, इस बार तो मेरे रास्ते कुछ भी नहीं आने वाला, मैं अब तुम दोनों को मारने वाला हूँ। दूसरी तरफ़ यू की फट रही होती है, वो कहता है, मॉम कि क्या हम मरने वाले हैं? तो एनी को कहती है, वो तुम पर उंगली नहीं उठाएगा, मैं तुम्हें कुछ भी होने नहीं दूँगी, मैं उसे छोड़ूँगी नहीं। इसी के साथ वो फिर से एक शील्ड क्रिएट कर लेती है, जो कि देखते हुए वो डीमन कह रहा होता है, इतनी बड़ी बैरियर बनाने से कोई भी फ़ायदा नहीं होगा, वैसे भी तुम्हारी तेंची खत्म होने वाली है और ज़्यादा स्ट्रगल करके कुछ भी नहीं होने वाला। और इसी के साथ वो उस पर अटैक करता है, जहाँ पे वो उसके शील्ड को तोड़ने लगता है। तभी एनी को अपनी सीक्रेट निंजा आर्ट का यूज़ करती है और अपने सामने एक और एक शील्ड क्रिएट कर लेती है, जिससे कि वो इसके अटैक को रोक लेती है। जो कि देखती है वो डीमन कहता है, वाह इंटरेस्टिंग, अपने तेंची को एक साथ गैदर करना, तुम काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो, बिल्कुल अपने हस्बैंड की तरह। दूसरी तरफ़ एनी को कह रही होती है, यू मेरे पास ही रहना, इन्फिनिटी मून स्लैश टेक्निक को कंट्रोल करना इतना आसान नहीं है। दूसरी तरफ़ ये देखते हुए यू कह रहा होता है, ये तो सभी ब्लेड्स है, लेकिन आखिर ये कैसे अपीयर हुए हैं और आप इन्हें कैसे कंट्रोल कर रहे हो? तभी एनी को उस डीमन से कह रही होती है, मैं इस ब्लेड से तुम्हें मारने वाली हूँ। और इसी के साथ वो उस डीमन पर अटैक कर देता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रही होती है, शायद इस अटैक से मुझे थोड़ा टाइम मिलेगा। तभी अचानक से वो डीमन यू के पीछे अपना एक पोर्टल ओपन करता है और उसे मारने वाला होता है कि तभी एनी को नीचे बहुत ही जोरों से पंच करती है, जिसके प्रेशर की वजह से वो डीमन दूर जा गिरता है। इसी के साथ यू भी दूर जाके गिरने वाला होता है, लेकिन एनी को उसे पकड़ लेती है। तभी वो डीमन उस पर अटैक करता है, लेकिन एनी को उसे भी रोक लेती है। ये देखते हुए वो डीमन फ्रस्ट्रेट हो जाता है और कहता है, तुम्हें पता है तुम मुझे हरा नहीं सकते, लेकिन आखिर इतना स्ट्रगल क्यों? तुम कुछ नहीं कर सकते। तो एनी को कहती है, मैं कर सकती हूँ क्योंकि मैं उसकी मॉम हूँ। इसी के साथ वो उस पर अटैक पर अटैक करते जाती है। दूसरी तरफ़ ये देखते हुए वो डीमन मनी मन कहता है, ब्लेड की स्पीड ये स्लो होती जा रही है, लगता है उसकी तेंची कम होती जा रही है। वैसे गाइस मैं तुम लोगों को बता दूँ, ये जो तेंची है ये चाकरा या फिर माना जैसा ही काम करता है। तो हम आगे देखते हैं जहाँ पे वो जो डीमन होता है वो उसकी तरफ़ आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है, अब मैं इसे छोड़ने नहीं वाला, इसका काम तमाम करना ही होगा। जो कि देखते हुए एनी को भी आगे बढ़ती है और कहती है, भले ही मैं मर जाऊँगी लेकिन मैं तुम्हें उसे मारने नहीं दूँगी। इसी के साथ वो उसके अटैक को रोक लेती है। तभी वो डीमन जोरों से हंसने लगता है और कहता है, सच में तुम बहुत ही ज्यादा पागल हो। और इसी के साथ वो उसके पीछे से अपने पोर्टल को ओपन करते हुए अपने हाथ को उसके आर पार कर देता है। ये देखते हुए यू भी काफी ज्यादा हैरान होता है। तभी वो जो डीमन होता है वो उस हाथ को निकालते हुए उसके गले को दबाने लगता है और उसे मारने वाला होता है। तभी यू कह रहा होता है, प्लीज उसे जाने दो, उसे कुछ मत करो। दूसरी तरफ वो डीमन एनी को उसे कह रहा होता है, तुम्हारे सारे ये तरीके सब वेस्ट चले गए, तुम कुछ नहीं कर सकती। तभी यू उसकी तरफ एक पत्थर फेंकता है और कहता है, प्लीज उसे जाने दो, अगर तुमने उसे छुआ तो मैं तुम्हें मार डालूँगा। लेकिन उस पत्थर से उस मॉन्स्टर को कुछ भी नहीं होता। जहाँ पे वो डीमन कह रहा होता है, कमजोर इंसान, तुम किसी ताकतवर को ऑर्डर नहीं दे सकते, और ये धमकियाँ ये तो दूर की बात है। वैसे भी तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें भी मारने वाला हूँ। जो लोग टॉप पर होते हैं वही अपने फेट को कंट्रोल कर सकते हैं, जबकि कमजोर बस घुरते हुए देख सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। इसी के साथ वो यू के सामने पोर्टल ओपन करता है, जो कि देखते हुए एनी को कह रही होती है, लानत है यू, ये मेरा ऑर्डर है, जल्दी से वहाँ से भागो। इसी के साथ वो अपनी निंजा आर्ट का यूज करते हुए उन ब्लेड से उसे पकड़ लेती है और उसे दूर ले जाने लगती है और वो कह रही होती है, मुझे माफ करना, लेकिन तुम अभी जैसे हो वैसे किसी के लिए भी अच्छे नहीं हो, तुम्हें यहाँ से जाना ही होगा। तो यू कह रहा था, मॉम मैं आपके बिना नहीं रह सकता। ये देखते हुए वो मास्टर कहता है, ए, तुम कहाँ जा रहे हो, मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा। तभी एनी को उसे एक थंडर शॉक देती है, जहाँ पे उसे ब्लेड से वार करती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो जो ब्लेड्स होती है वो यू को उड़ा के ले जा रही होती है। ये देखिए यू कह रहा होता है, आगे तुम मुझे कहाँ ले जा रहे हो, नहीं नहीं मैं आपको छोड़ के नहीं जा सकता। तभी वो बाहर गिर जाता है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है, आखिर ऐसा क्या हो रहा है, नहीं मैं दूर नहीं जा सकता, मैं स्पेशल नहीं हूँ, प्लीज मुझे अकेला मत छोड़ो, आप जहाँ पे जाओगे मैं भी वहीं पर जाऊंगा। इसी के साथ वो आगे भागने लगता है। दूसरी तरफ जो डीमन होता है वो एनिको को पकड़ लेता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है, तुम बहुत ही ज्यादा कमजोर हो और तुम अब कुछ नहीं कर सकती, तुम बस मेरे हाथों मरने वाली हो। तभी एनिको वहाँ पे एक स्पेल क्रिएट कर लेती है जो कि चमकने लगता है। ये देखते हुए वो बंदा कहता है कि क्या ये तुम क्या कर रहे हो? आखिर ये सिंबल ये कैसा है? तब इसके चारों तरफ कई सारे सिंबल क्रिएट हो जाते हैं। वो कह रहा होता है कि ये तो ये तो डेथ पैक्ट है, आखिर इसने ये कब किया? तभी उसे याद आता है वो जो ब्लेड होती है वो इस पर वार नहीं करती, बल्कि वहाँ पे सिंबल बना रही होती है। जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है वो ब्लेड्स मतलब वो मेरे लिए नहीं था। वो उसे कह रहा होता है तो तुम ये जानते थे कि ये हमला मुझे मारने के लिए काफी नहीं होगा, तो तुमने अपने आप को सेक्रीफाइस करने का फैसला किया है, आखिर ये सब किस लिए? दूसरी तरफ यू काफी तेजी से उसी तरफ भाग रहा होता है और कहता है नहीं मैं आपको छोड़ के भाग नहीं सकता, मुझे भी आपके पास आना होगा। यहाँ पर हम एनिको को देखते हैं जो कि रो रही होती है। वो कहती है तुम्हें सबसे हाईएस्ट बनने के लिए मुझसे दूर रहना होगा, तुम्हें जीना होगा, लेकिन अब टाइम आ गया है कि मैं तुम्हें तुम्हारी दुनिया वापस लौटा दूं। पिछले तेरह सालों के लिए थैंक यू. और तभी वहाँ पे एक बड़ा सा ब्लास्ट होता है। ये देखते हुए यू जोरों से रोने लगता है। तभी अचानक सीन चेंज होता है, हमें यू के घर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं कि उसकी मॉम उसके बर्थडे के लिए काफी सारा खाना बनाती है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है ये केक तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, वाह आप तो काफी ज्यादा बेस्ट है, चलो खाना खाते हैं। इसी के साथ वो उस मोमबत्ती को बुझाता है और जैसे उस मोमबत्ती को बुझाता है वैसे ही वो लाइट चले जाती है। तभी वो अपने सामने अपनी मॉम की लाश को देखता है। ये देखते हुए वो काफी ज्यादा हैरान होता है और कहता है कि क्या मॉम आपके साथ ये क्या हुआ है? तभी वो बिल्कुल फ्रीज हो जाता है जहाँ पे वो बिल्कुल भी हिल नहीं पाता और अचानक से उसके पीछे से चिल्लाने की आवाज आती है। ये आवाज सुनते हुए वो कह रहा होता है ये आवाज ये तो मैंने पहले भी सुनी है। इसी के साथ वो भागते भागते अगले रूम में जाता है और इस दरवाजे को बंद कर देता है जहाँ पे वो दरवाजा जोर जोर से खटक रहा होता है। और तभी वो डीमन चिल्लाते हुए कहता है मैं हमेशा तुम्हें ढूंढूंगा, तुम चाहे कहाँ पर भी हो, क्योंकि तुम मेरे किस्मत की चाबी हो। मेरे असेंसियन, तुम जितनी देर छुपे रहोगे मैं उतनी ही ज्यादा जिंदगियां लूंगा। और हाँ, तुम्हारी मॉम भी मेरे हाथों के जरिए मारी गई, क्या तुम्हें उनकी परवाह नहीं है? इसी के साथ वो उस दरवाजे को तोड़ देता है और उसके गले को दबा देता है। तभी अचानक यू को होश आ जाता है और वो क्या रहा होता है ये ये क्या कि क्या ये कोई सपना था कि ये सब क्या था, क्या मैं बेहोश हो चुका था? तभी उसे याद आता है कि वो भी उसी विस्फोट के चपेट में आ जाता है, जिसकी वजह से एक रॉड आते हुए उसके सर पे लगती है और वो बेहोश हो जाता है। जो कि याद करते हुए वो वहाँ से भागने लगता है और कहता है शायद मेरी मॉम कोई मैजिक करके बच गई होगी, मुझे उनके पास जाना ही होगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वहाँ पे कई सारे रिपोर्टर्स आ चुके होते हैं जो कि सिचुएशन की रिपोर्ट कर रहे होते हैं और वहाँ पे काफी ज्यादा भीड़ लग जाती है। जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है ये सभी लोग आखिर में कब तक बेहोश था, इतनी जल्दी यहाँ पे इतने सारे लोग कहाँ से आ गए? जहाँ पे अपने सामने देखता है कि उसका घर बिल्कुल तबाह हो चुका होता है। वो कह रहा होता है नहीं मेरा घर ये पूरी तरीके से तबाह हो चुका है। इसी के साथ सब कुछ सील कर दिया गया है और वहाँ पे बहुत सारे पुलिस भी है। मुझे अभी क्या करना चाहिए, मुझे नहीं पता कि मॉम जिंदा है कि नहीं। तो अभी एक पुलिस ऑफिसर वहाँ पे आते हुए कह रहा होता है बच्चे तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम्हें यहाँ पे नहीं होना चाहिए, जल्दी से जगह को छोड़ दो और यहाँ से चले जाओ। तो ये देखते हुए वो यूँ कह रहा होता है सर ये मेरा घर है और इस सब के लिए एक डीमन जिम्मेदार है, उसने ही मेरे घर को तबाह कर दिया, लेकिन मेरी मॉम वो अभी भी जिंदा हो सकती है। तो वो जो ऑफिसर होता है वो कह रहा होता है मैं जानता हूँ कि तुम हिल गए होगे, लेकिन इस एक्सप्लोजन से कोई भी बच नहीं पाया है, तो प्लीज मुझे माफ करना। ये देखते हुए वो और भी ज्यादा हैरान होता है। तभी वो ऑफिसर कहता है क्या तुम्हें गवाह के रूप में बयान दे पाओगे, शायद तुम्हें डॉक्टर की जरूरत है। जो कि सुनते हुए यू वहाँ से भागने लगता है। वो मनी मन कह रहा होता है नहीं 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 आखिर वो कैसे मर सकती है? ऐसा हो ही नहीं सकता, वो मुझे छोड़ के नहीं जा सकती, ये मेरी हकीकत नहीं है। तभी वो आगे जाते हुए एक आदमी से टकरा जाता है जिसकी आंखें चमक रही होती है, जो कि देखते हुए वो घबरा जाता है और वहाँ से भागने लगता है, जहाँ पे वो किसी गली में जाते हुए बैठ जाता है और रोते हुए कहता है, मुझे नहीं पता मैं क्या करूँ, मैं कहाँ पे जाऊँ? डीमन, आखिर उसका क्या हुआ और क्या उसने मेरी मॉम को मार डाला? क्या वो अभी भी मुझे ढूंढ रहा है? ये सब नहीं हो सकता, मैं क्या करूँ? और उन सभी निर्दोष लोगों को मेरे एग्जिस्टेंस की वजह से मरना पड़ा, उन सभी लोगों को मरना पड़ा, ये सब मेरी गलती है। ये कहते वो बहुत ही जोरों से रो रहा होता है। वहाँ पे बारिश भी हो रही होती है। वो कहता है क्योंकि बहुत ही ज्यादा मतलबी था, उनके लिए अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस करने से डरता था, सब मेरी वजह से हुआ, ये मेरी सेल्फिश होने की सजा है। इस तरह से बेहतर है कि मैं अकेले ही इस ठंड में मर जाऊं, मैं जी नहीं सकता, मैं क्या करूं? तभी वहाँ पे वही चंकी आता है, जो कि देखते हुए वो हैरान होता है और कहता है, चंकी क्या तुम जिंदा हो? आखिर कैसे? मैंने सोचा था कि तुम भी मारे जा चुके हो। इसके साथ वो चंकी को गले लगा लेता है और कहता है, मुझे बहुत दुख हुआ, ये सब मेरी गलती है, वो चली गई। तभी हम उसी अपार्टमेंट का सीन देखते हैं जहाँ पे वही बूढ़ा आदमी बाहर आते हुए कह रहा होता है, आखिर ये शोर क्या था? ऐसा लगता है कि जैसे यहाँ पे कोई भूकंप आया हुआ हो। वैसे भी मुझे पहले से सोने में दिक्कत होती है, अब ये क्या है? तभी वो अपनी खिड़की से यू और उस चंकी को देखता है जो कि आगे जा रहे होते हैं। ये देखते हुए वो कह रहा होता है, ये तो वही बच्चा है जो कि हर हफ्ते मेरी दुकान को खिड़की से देखता है, आखिर वो इस समय इस सड़क के बीच क्या कर रहा होगा? दूसरी तरफ यू रोते हुए कह रहा होता है, मुझे यकीन नहीं हो रहा कि वो मर गई, ऐसा नहीं हो सकता। चौंकी, अब मेरी फैमिली में बस तुम ही बचे हो, लेकिन बिना किसी पैसे के आखिर मैं करूँ क्या? इस बिना पैसे के मैं क्या कर सकता हूँ? शायद मैं अगर पुलिस के पास वापस जाऊँ और उन सबको बता दूँ तो क्या वो लोग मुझ पर यकीन करेंगे? एक डीमन कहता है कि मैं किसी तरह का चाबी हूँ और उसे मेरी जरूरत है, जिसकी वजह से उसने सभी लोगों को मार डाला। ये कहना पागलपन भरा होगा। इस बात पे तो मुझे भी यकीन नहीं हो रहा, तो आखिर उन लोगों को इस बात पे कैसे यकीन होगा? लेकिन अगर मैं ऐसा ना करूँ तो मैं क्या करूँगा? मेरे पास पैसे भी नहीं है। तभी अचानक वो बूढ़ा आदमी उसे आवाज देता है और कहता है, बच्चे तुम वही बच्चे हो ना जिसने उस बच्चे की जान बचाई थी? आधी रात हो चुकी है, तुम अभी तक घर क्यों नहीं गए हो? ये सुनते हुए वो काफी ज्यादा हैरान होता है। तभी वो बूढ़ा आदमी उसे अपने घर में लेके आता है, जहाँ पे वो उसे खाना देता है और उससे कह रहा होता है, तो वो तेज आवाज जिसने मुझे जगाया था वो एक विस्फोट था और तुम्हारी माँ के बारे में सुनकर काफी ज्यादा दुख हुआ, लेकिन आखिर ये सब कैसे हुआ और आखिर तुम उस विस्फोट से कैसे बच गए? तो वो कह रहा होता है, नहीं मुझे नहीं पता, मैं बस इतना जानता हूँ कि इस समय मेरी जिंदा रहने की वजह मेरी मॉम है। तो वो आदमी कहता है, क्या तुमने अपने फैमिली के मेंबर्स से कांटेक्ट किया? तो वो कह रहा होता है, नहीं, अनलकीली मेरे पास कोई भी फैमिली नहीं है, मेरे मॉम के अलावा मेरी कोई भी नहीं थी, बस मेरे परिवार में एक ही मेंबर बचा है और वो है मेरा वो डॉग चंकी। मेरे एक डैड है लेकिन उन्हें ढूंढने का कोई भी रास्ता नहीं है और मैंने कभी भी उनका चेहरा नहीं देखा है। तो वो बूढ़ा आदमी कह रहा होता है, फैमिली फैमिली होती है, चाहे वो कहीं पर भी हो, तुम जरूर उनसे एक दिन मिलोगे। वैसे अभी के लिए थोड़ा आराम करो, चलो कल बात करते हैं। तो ये सुनते हुए वो कह रहा होता है कि क्या तुम्हारा मतलब क्या है? तो बूढ़ा आदमी कहता है, मेरी बेटी बोर्डिंग स्कूल में है, तो तुम आज रात के लिए उसके रूम में रह सकते हो। ये सुनते हुए यू उसे थैंक यू कहता है और कहता है, सच में आप जो कर रहे हैं मैं ये कभी नहीं भूलूंगा। तो बूढ़ा आदमी कहता है चाहे फैमिली हो या फिर नहीं, बच्चों की देखभाल करना ये बड़ों का फर्ज है। ये सुनते हुए उसके आंखें भर आते हैं और फिर ऐसे ही ये रात बीत जाती है। अगली सुबह हम देखते हैं कि वो अचानक जागता है, जहाँ पे वो चौंके की आवाज सुनता है, जो कि देखते हुए वो घबरा जाता है और भागते हुए नीचे आता है। तभी वो देखता है कि चौंकी खेल रहा होता है। ये देखते हुए वो कहता है चौंकी आखिर तुम्हें क्या हुआ है? तो बूढ़ा आदमी कह रहा होता है अरे कुछ भी नहीं, मैं बस उसे साफ करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो डरा हुआ लग रहा है। ये सुनते हुए वो चैन की सांस लेता है और कहता है मुझे लगा था कि चौंकी के साथ कुछ बुरा हो गया है, कल रात जो भी हुआ वो काफी ज्यादा बुरा था। तो बूढ़ा आदमी कहता है ऐसा लगता है कि जैसे ये डॉगी तुम्हारे बहुत ही ज्यादा करीब है, वैसे क्या कल रात तुम सोए थे? तो वो कह रहा होता है हाँ सोया था, इसके लिए thank you. और वैसे ये शर्ट ये परफेक्टली मुझे फिट आ रही है, मैं नहीं जानता कि मैं इसके बदले में क्या दूं, ऐसे मैं आज यहाँ से चले जाऊंगा, तो आज के लिए thank you. तो वो बूढ़ा आदमी कह रहा होता है कि क्या तुम कहाँ जाने की प्लान बना रहे हो, आखिर तुम इतनी सी उम्र में कहाँ जाओगे? यू कह रहा होता है ईमानदारी से कहूँ तो मुझे भी नहीं पता, शायद मैं किसी होमलेस सेंटर में चले जाऊँ, यही एकमात्र बात है जो कि मेरे दिमाग में आती है। तो आदमी कह रहा होता है चलो कम से कम एक और जगह है जिसका तुम ट्राई कर सकते हो। इसी के साथ अगले दिन वो पुलिस स्टेशन में चले जाता है, जहाँ पे हर कोई विस्फोट के बारे में बात कर रहे होते हैं। वहाँ पे वो बूढ़ा आदमी आते हुए कह रहा होता है मुझे यकीन है कि वो मदद कर सकते हैं। जो कि देखते हुए वो कहते हैं क्या ये तो एक पुलिस स्टेशन है, एक मिनट रुको, अगर मैं उन्हें बताऊं कि सच में क्या हुआ था तो वो मुझे पागल कहेंगे। तो वो आदमी कहता है अरे इस स्टेशन को आजमाओ, तुम यहाँ पे बहुत कुछ कर सकते हो। सुनते हुए यू वहाँ पे एक ऑफिसर के पास जाता है, जहाँ पे वो जाते हुए कह रहा होता है ये काफी ज्यादा लंबी कहानी है, लेकिन मुझे मेरे डैड या फिर मेरे फैमिली के किसी भी मेंबर को ढूंढना है। तो वो ऑफिसर कह रहा होता है ठीक है बताओ तुम्हारा डैड कितने टाइम से लापता है? तो यू कह रहा होता है मेरा मतलब मैं उनका नाम नहीं जानता हूँ और मेरी मॉम ने उनके बारे में कुछ भी नहीं बताया है। तो वो ऑफिसर कह रहा होता है ये तो काफी ज्यादा अजीब है, वैसे क्या तुम अपना नाम बता सकते हो? तो यू कह रहा होता है हाँ मेरा नाम यू केंसाकू है। इसी के साथ ऑफिसर उसे सारे के सारे पूछताछ कर लेता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है कोई बात नहीं, मुझे एक एनिको केंसाकू मिला है, लेकिन उसके नाम के साथ किसी का भी नाम नहीं जुड़ा है। जो कि सुनते हुए वो काफी ज्यादा उदास हो जाता है। जहाँ पे वो मनी मन कहता है मेरे नाम मेरे डैड के जैसे क्यों नहीं है, मैं केंसाकू में अकेला इंसान नहीं हो सकता। तो वो आदमी कह रहा होता है बच्चे क्या तुम्हारी मॉम तुम्हारे साथ यहाँ पे है? ये सुनते हुए यू कह रहा होता है नहीं, मैंने उन्हें कल रात खो दिया था, अब बस मैं अकेला बचा हूँ। तो वो ऑफिसर कह रहा होता है ये सुनकर काफी ज्यादा दुख हुआ, और तुम्हारी उम्र तो अभी भी कम है, तुम तो अभी भी नाबालिग हो, और अगर तुम्हारे पास कोई भी लीगल पेरेंट्स नहीं है तो मुझे तुम्हें सोशल सर्विस में ले जाना होगा। ये सुनते हुए वो कह रहा होता है क्या सोशल सर्विस? नहीं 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 नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इसी के साथ वो मनी मन कहता है अगर मुझे सोशल सर्विस में ले जाया गया तो आखिर चौंकी का क्या होगा? तभी वो बूढ़ा आदमी वहाँ पे आते हुए कह रहा होता है ऑफिसर वो सिर्फ ये जानना चाहता है कि उसकी फैमिली में क्या दूसरे मेंबर्स भी है और वो मेरे साथ रहता है। तो वो ऑफिसर कह रहा होता है अच्छा लेकिन आपका और इसका क्या रिश्ता है? तो वो आदमी कहता है मैं सिर्फ इसकी फैमिली का एक दोस्त हूँ। इसी के साथ वो वहाँ से निकल जाते हैं, जहाँ पे वो बूढ़ा आदमी कह रहा होता है चलो ये काम तो नहीं हुआ, लेकिन मैं दुकान खोलने के लिए वहाँ पे जा रहा हूँ और तुम मेरे साथ चल सकते हो। तो यू कहता है क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? वो बूढ़ा आदमी कह रहा होता है जरूर, तुम्हारी मॉम को खोने के बाद एक बच्चा आखिर क्या करेगा? वो ऐसे में मेरे पास एक और कमरा है, तो जब तक तुम चाहो तुम वहाँ पे रह सकते हो।
लेकिन एक शर्त है, तुम्हें मेरी दुकान की देखभाल करनी होगी। ये सुनते हुए वो काफी ज्यादा खुश हो जाता है और कहता है क्या सच में? मेरा मतलब बिल्कुल, मैं ऐसा करने के लिए तैयार हूँ। और इसी के साथ वो उसे गले लगा लेता है, जहाँ भी वो कह रहा होता है दादाजी थैंक यू, आपने मेरी बहुत ही मदद की। तो वो बूढ़ा आदमी कह रहा होता है वैसे तुम्हारी उम्र क्या है? ये सुनते हुए यू कह रहा होता है मेरी उम्र, मैं कल ही फोर्टीन का हुआ हूँ। तो वो कह रहा होता है फिर फोर्टीन बर्थडे के लिए हैप्पी बर्थडे, भले ही देर से सही लेकिन मैंने तुम्हें बोल दिया है, तो चलो घर वापस चलते हैं। इसी के साथ वो दोनों घर वापस आ जाते हैं, जहाँ पे यू शॉप को संभालने लगता है। इसी के साथ वो वहाँ का सारा काम भी करता है, जहाँ पे वो अच्छे से खाना खाता है और डीमंस के बारे में सर्च भी करता है। और ऐसे ही तीन महीने बीत जाते हैं, जहाँ पे वो चंकी के साथ उसी एरिया में आया हुआ होता है जहाँ पे उसका घर था। वो जगह को देखते हुए कह रहा होता है ये बिल्कुल साफ हो चुका है। तभी वहाँ पे वही बूढ़े आदमी आते हुए कह रहे होते हैं तुम हर महीने यहाँ पे आते हो, क्या तुम यहीं पर ही रहते थे? तो ये सुनते हुए यू कह रहा होता है कि आप मेरा पीछा कर रहे थे। तो बूढ़ा आदमी कहता है नहीं तो, वैसे क्या ये वही प्लेस है जहाँ पे तुमने लास्ट बार इसको जिंदा देखा था? यू कह रहा होता है हाँ, ये इसे भूलना आसान नहीं है, मैं इसे हर दिन याद करता हूँ। वो बूढ़ा आदमी कहता है हाँ हाँ मैं समझ सकता हूँ, जब मेरी पत्नी की डेथ हुई थी तो मुझे भी बाहर निकलने के लिए काफी ज्यादा टाइम लग गया था। तभी यू कहता है हाँ, लेकिन उस रात उन सभी निर्दोष लोगों की जान चली गई और किसी को भी नहीं पता कि इसका जिम्मेदार कौन है। ओल्ड मैन, क्या होगा कि अगर मैं तुमसे कहूँ कि इसकी वजह कोई और नहीं था? तो वो बूढ़ा आदमी कहता है क्या तुम्हारा मतलब क्या है? यू कह रहा होता है उस रात जो विस्फोट हुआ था वो उन चीजों की वजह से हुआ था जिसे आप बिलीव नहीं कर पाओगे। वो उस रात हमारे पास आए थे और मेरी मॉम ने वो सब कुछ किया जो कि वो कर सकती थी, लेकिन मुझे अभी भी पता है कि वो मॉन्स्टर अभी भी वहीं पर ही है और वो मेरे लिए आ रहा है, इसके लिए मैं तैयार रहूंगा। उसकी बातें सुनते हुए वो जो बूढ़ा आदमी होता है वो उसे देखते रहता है, जो कि देखते हुए वो कहता है क्या ओल्ड मैन तुम मुझे ऐसे क्यों घूर रहे हो? तो वो बूढ़ा आदमी कहता है अब मुझे समझ में आ चुका है, डीमन एक तरह का मेटाफोर है, है ना, और ये तुम्हें काफी ज्यादा हैरान करता होगा कि आखिर ये क्या होगा जो कि इंसानों को पोजेस करता होगा। तो ये सुनते हुए यू कह रहा होता है हाँ ओल्ड मैन मैं यही कहना चाह रहा हूँ, वो डीमंस वो इंसानों को पोजेस करते हैं। ये सुनते हुए वो बूढ़ा आदमी कहता है हाँ हाँ मैं तुम्हें सुन सकता हूँ, चलो चलो घर वापस चलते हैं। इसी के साथ वो वापस जाने लगता है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है हाँ शायद ये मुझ पर यकीन नहीं करेंगे, लेकिन इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, तो चलो चौंकी एक दूसरे शहर में चलते हैं। तभी अचानक चौंकी कुछ अजीब बिहेव करने लगता है और उसे एक एहसास होता है। ये देखते हुए वो कहता है कि क्या, कि क्या यहाँ पे कुछ है? तभी वो अपने पीछे देखता है जहाँ पे एक बिल्ली होती है। ये देखते हुए कह रहा होता है कि क्या ये तो सिर्फ एक बिल्ली है, मैं सचमुच बहुत ही ज्यादा सोच रहा हूँ, इससे मुझे चीजें दिखनी शुरू हो चुकी है, लेकिन मैं इस नई रियलिटी को अनदेखा नहीं कर सकता जिसमें मैं जी रहा हूँ। मुझे आंसर की जरूरत है। और इसी के साथ वो अपने घर में चले जाता है, जहाँ पे वो सिटअप्स या फिर पुलअप्स जो भी कहो वो मार रहा होता है, जहाँ पे वो कसरत करते हुए काफी ज्यादा थक जाता है। तभी वहाँ पे वो बूढ़ा आदमी आते हुए कह रहा होता है अरे यू, कल मुझे डॉक्टर के पास जाना होगा, तो क्या तुम इस दुकान को ओपन कर सकते हो? ये सुनते हुए वो कह रहा होता है हाँ मैं अपना बेस्ट दूंगा। तो वो बूढ़ा आदमी कहता है वैसे भी मुझे नहीं पता था कि तुम्हें वर्कआउट में इतना ज्यादा मजा आता है, क्या तुम उन डीमंस को मारने की तैयारी कर रहे हो? ये सुनते हुए वो कह रहा होता है हाँ हाँ ऐसा हो सकता है, आपको भी मेरे साथ ये करना चाहिए, मुझे बैकअप की भी जरूरत पड़ सकती है। तो ये सुनते हुए वो बूढ़ा आदमी कह रहा होता है हाँ हाँ शायद अगली बार, अब मैं सोने जा रहा हूँ। और इसी के साथ वो वहाँ से चले जाता है, जो कि देखते हुए यू अपना ड्रॉअर ओपन करता है, जहाँ पे वो तैयारी करने लगता है। वो अपने कपड़े वपड़े पहन लेता है और एक बैट लेते हुए कह रहा होता है, अब मैं रेडी हूँ। कई महीनों से मैं ये रिसर्च कर रहा था और ऐसे कई मामले हैं जो कि मस्कियार से नहीं जुड़ते हैं, लेकिन कुछ वजह से ये खबर सच नहीं है, तो इसलिए मुझे डार्क वेब का सहारा लेना पड़ा और मैंने जो देखा वो चीजें उस रात उस सुरंग पर हमला करने वाली चीजों से मेल खाती है और मुझे पता है कि लोग इस पर यकीन नहीं करेंगे, लेकिन डीमन मेरे पीछे पड़ा हुआ है, तो इसलिए मैं किसी और को शामिल नहीं कर सकता, मुझे ये खुद ही करना होगा। भले ही पहले बहुत सी जाने जा चुकी है, लेकिन अब और नहीं, हमेशा के लिए डीमन से छुटकारा पाना ही होगा। और इसी के साथ वो चुपके से बाहर निकलने लगता है। तभी वो अपने सामने चौंकी को देखता है, जो कि देखते ही वो कह रहा होता है, चौंकी प्लीज शांत रहना और उस बूढ़े आदमी को मत जगाना। इसी के साथ वो उसे हड्डी देता है और कहता है, हाँ ये तुम्हारी दावत के लिए है, आज एक अच्छे लड़के बनो और शांत रहो। इसी के साथ वो उसे चुप कराते हुए बाहर निकल जाता है, जहाँ पे वो आगे भागते हुए कह रहा होता है, अब मैं तैयार हूँ, अब मैं उनका पता लगा के ही छोड़ूंगा। इसी के साथ वो वहाँ पे एक घंटे से ज्यादा टाइम तक बैठे रहता है, लेकिन अब तक उसे कुछ भी नहीं मिलता। वो कहता है, मैं अब तक यहाँ पे एक घंटे से ज्यादा समय से हूँ, लेकिन मुझे यहाँ पे कुछ भी अलग नहीं लग रहा है। उसे उबासी आ रही होती है। वो कहता है, आखिर मुझे कब तक यहाँ पे रहना होगा? क्या मैं कोई मैजिक नहीं कर सकता जो कि मेरी मॉम करती है? लेकिन मैं फिजिकली स्ट्रांग हूँ और काफी ज्यादा तेज भी हूँ, लेकिन मैं जानता हूँ कि मैं उनके कंपैरिजन में अभी भी काफी ज्यादा कमजोर हूँ, बट मेरे पास भागने का एक मौका होगा। तभी वो एक आदमी को देखता है जो कि अकेले ही रात को आगे की तरफ बढ़ रहा होता है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है, आखिर ये लड़का इस समय अकेले कहाँ जा रहा है? ऐसा लगता है कि वो मेरी उम्र का है और शायद वो कुछ ढूंढ रहा है। इसी के साथ उस लड़के के पीछे पीछे जाता है, जहाँ पे वो जो लड़का होता है वो एक रेस्ट्रिक्टेड एरिया में जाता है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है, आखिर वो इतनी रात में ऐसी बिल्डिंग में एंटर क्यों कर रहा है? और वो उसके पीछे पीछे आगे बढ़ने लगता है, जहाँ पे वो उस बिल्डिंग को देखते हुए कह रहा होता है, ये बिल्डिंग काफी ज्यादा अजीब है और आखिर वो लड़का वो गया कहाँ? ये कहते हुए वो उसे ढूंढने लगता है। तभी अचानक उसे ठंड लगने लगती है। वो कह रहा होता है, अचानक इतनी ठंड कैसे बढ़ गई, कुछ बुरा लग रहा है, क्या मैं कुछ ज्यादा ही घबरा रहा हूँ? तभी वो अपने ऊपर देखता है कि वहाँ पे छत टूटा हुआ होता है और अचानक उसे एक स्मेल भी आ रही होती है। ये देखते हुए वो कहता है, ये कैसी स्मेल है, मुझे लगता है कि ये स्मेल आगे से आ रही है। वो आगे देख ही रहा होता है कि तभी वो लड़का वहाँ पे आते हुए उसे पकड़ते हुए कह रहा होता है, हे ड्यूड, आखिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? जो कि देखते हुए वो काफी ज्यादा घबरा जाता है और उसे कहता है कि क्या तुम कौन हो और तुमने तो मुझे डरा ही दिया। ये सुनते हुए वो लड़का कहता है, लेकिन तुम मेरा पीछा कर रहे थे, तो तुम बताओ तुम कौन हो? ये देखते हुए यू मन कहता है, आखिर ये आदमी मेरे पास कब आ गया है, आखिर मैं उसे ट्रैक कर रहा था। तभी वो लड़का कह रहा होता है, ड्यूड मैं चाहता हूँ कि तुम ये जगह छोड़ दो, यहाँ पर रहना सेफ नहीं है। तो यू कह रहा होता है, हाँ मुझे पता है कि जगह में कुछ गड़बड़ है और ऐसे क्यों लगता है कि तुम इस स्मेल से हैरान नहीं हो, ऐसी स्मेल आ रही है जैसे कि मानो सालों पहले कोई मर चुका हो। तो वो लड़का कह रहा होता है, इंसानी मांस ये जल्दी होने वाला है, मुझे तेज होना होगा, ये जगह काफी ज्यादा खतरनाक है। ये सुनते हुए यू को कुछ भी समझ में नहीं आता। वो कहता है, क्या इंसानी मांस, तुम क्या कह रहे हो? तो वो लड़का कहता है, सीरियसली डूड, मैं चाहता हूँ कि तुम इसे नीचे रखो, ये सबसे अनसेफ जगह है और अगर तुम यहाँ पे शोर मचाते हो तो ये हमारे लिए ही दिक्कत होगी। वैसे अगर मैं तुम्हें बताऊँ कि ये स्मेल सच में क्या है तो क्या तुम मुझ पर यकीन करोगे? वैसे भी ये मेरी लास्ट वार्निंग है। तो ये सुनते हुए वो कह रहा होता है, एक डीमन ऐसा ही हो सकता है है ना? तो वो लड़का कहता है, क्या तुम इसके बारे में जानते हो? आखिर तुम हो कौन और तुम फर्स्ट हेल एंटिटी के बारे में कैसे जानते हो? और हाँ, अगर मैंने ना भगाऊं तो ये डीमन बहुत कुछ कर सकते हैं। ये सुनते हुए वो कह रहा था कि क्या एक्सोरिस ये सब क्या है? और वैसे मेरा नाम यू है। ये डीमन सच में काफी ज्यादा खतरनाक होते हैं और उन्होंने मेरी मॉम को मुझसे छीन लिया है, इसी के साथ कई लोगों की जान ली है और तुमने कहा कि तुम उन्हें एक्सोरसाइज कर सकते हो। तो वो लड़का कह रहा होता है हाँ, लेकिन मेरा टाइम खत्म हो रहा है। जिस पल वो बदबू आती है तब एक इंडिकेशन होती है कि वो फुल डीमन बन चुके हैं और उन्होंने अपनी सारी ह्यूमैनिटी खो दी है। ये सुनते हुए वो कह रहा होता तो क्या उनका भूत भगाया जा सकता है? वो लड़का कहता है नहीं, एक बार जब ये डिमोनाइजेशन कंप्लीट हो जाती है तो भूत भगाया नहीं जा सकता और चूंकि तुमने खुद ये चीजें देखी है तो मुझे नहीं लगता कि मैं कोई नियम तोड़ रहा हूँ और मैं जल्द ही एक एंशिएंट रिचुअल में जाने वाला हूँ। तो ये सुनते हुए वो कह रहा था क्या एंशिएंट रिचुअल आखिर ये सब क्या है? तो वो लड़का कह रहा होता है शिनोबी बनने के लिए ये एक ट्रायल है। तो यू कहता है कि क्या एक शिनोबी, क्या ये कुछ नारुतो जैसा है और क्या ऐसा तुम मैजिक का यूज कर सकते हो? आखिर तुम हो कौन? तो वो लड़का कहता है ड्यूड ये कोई मैजिक नहीं है, ट्रेंड शिनोबी टेंची को मैनिपुलेट कर सकता है और वैसे तुम मुझे शिन बुला सकते हो। मैं यहाँ से नहीं हूँ, लेकिन मैंने सुना है कि कुछ महीने पहले यहाँ पे एक विस्फोट हुआ था, तो इसलिए मैं जांच करने के लिए यहाँ पे आ गया और हाँ मेरा भाई भी यहाँ पर ही है और मैं उसके ही पीछे पीछे आया हूँ। फिलहाल वो इस पर इन्वेस्टिगेट कर रहा है और वो मुझे शिनोबी बना सकता है और अगर एक बार जब उसे पता चल जाएगा कि मैंने अकेले किसी को बचाया है तो वो मुझे शिनोबी बना देगा। ये सुनते हुए यू काफी हैरान होता है और कहता है क्या तुम ये कह रहे हो कि तुमको भाग लेने दिया जाएगा? मतलब तुमने पहले किसी भी डीमन को एक्सोराइज नहीं किया है, है ना? तो वो कह रहा होता है हाँ बिल्कुल ऐसा नहीं किया, खैर मैं नहीं जानता कि तेंची में कैसे हेरफेर किया जाता है और मैं उन फर्स्ट हेल एंटिटीज को तब तक नहीं देख सकता जब तक कि वो किसी को पोजेस ना कर ले, तो ये मेरा पहला भूत भगाने वाला काम होगा। ये सुनते हुए वो कह रहा होता तो क्या तुम्हारे पास कोई इक्विपमेंट है जिससे कि तुम उन्हें भगा सकते हो? तो शिन कह रहा होता है बिल्कुल नहीं, मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं है और अगर मेरे पास होगा भी तो मुझे पता नहीं है कि इसे कैसे यूज किया जाता है। तभी उसका नाक बहरा होता है जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है ये सर्दी भी ना ये मुझे ही होती है। इसी के साथ वो उस दवाई को लेते हुए अपने नाक को ठीक कर लेता है। तभी अचानक से उसे बहुत ही जोर से बदबू आ रही होती है। ये देखते हुए वो चिल्लाता और कहता है अरे बाप रे ये भयानक गंध आखिर ये क्या है? लगता है मेरा टाइम लगभग खत्म हो चुका है, प्लीज इस जगह को छोड़ दो, हमें यहाँ से जाना होगा। तो ये सुनते हुए वो कह रहा होता है रुको रुको रुको, तुम्हें सावधान रहना चाहिए। तभी वो आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है वो उस कमरे के अंदर होगा, हमें जल्दी से अंदर जाना होगा। इसी के साथ उस दरवाजे को तोड़ देता है जहाँ पे हम देखते हैं कि उस दरवाजे में एक सील लगी हुई होती है। इसी बीच हमें कहीं आसपास में एक आदमी को दिखाया जाता है जिसके हाथ में उसी तरह की पेपर सील जल जाती है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है मेरी सील ये टूट चुकी है, लगता है जरूर यहाँ पे कुछ हो रहा है। दूसरी तरफ हम शिन को देखते हैं जो कि वहाँ पे जाते हुए कह रहा होता है यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है, आखिर वो बदबू वो कहाँ से आ रही है? तभी हम उसके ऊपर किसी निशान को देखते हैं जो कि यू की तरफ बढ़ रही होती है। शिन कह रहा होता है मुझे जल्दी से ढूंढना होगा, नहीं तो काफी ज्यादा देर हो जाएगी, और वैसे यू तुम जल्दी से यहाँ से बाहर निकलो। तभी अचानक यू को लंबे लंबे बाल दिखाई दे रहे होते हैं। तभी शिन भी उसी तरफ मुड़ता है और तभी वो देखता है कि यू के पीछे एक डीमन खड़ा हुआ होता है। एंड इसी के साथ साथ ये जो एपिसोड है वो यहाँ पर खत्म होता है। उम्मीद है तुम लोगों को ये एपिसोड अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। और हाँ बताओ तुम्हें ये सीरीज कैसी लगी है, अगर अच्छी लगी तो प्लीज जल्दी से कमेंट कर दो। मुझे पता है कि तुम लोगों को ये सीरीज काफी अच्छी लगी होगी। और हाँ मैं तुम लोगों को एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, हमारे चैनल पे किसी ने स्कैम करके स्ट्राइक मार दिया है, जिसकी वजह से ये चैनल थोड़ा सा खतरे में है, तो इसलिए तुम लोग हमारे नेक्स्ट चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। लिंक तुम्हें कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाओ उसे सब्सक्राइब करो। और हाँ उसमें नई वीडियोस आते रहती है। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।